हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, very very good morning. I hope आप सभी अच्छे होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और मन लगाकर पढ़ाई भी कर रहे होंगे। Good morning, good morning, good morning, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हो सभी? आज दिसंबर महीने का पहला दिन, st December है और हिंदू न्यूज़पेपर में जो आर्टिकल हैं वो तो हम करेंगे ही, और साथ में ही ये आज आपका पहला मतलब दिन है नए महीने का, और इसको आप इस तरीके से भी देख सकते हैं कि अब ये साल ख़त्म होने वाला है। अब आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करने का समय आ चुका है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप नए साल का इंतज़ार मत करिए। हमारे में से मैक्सिमम लोगों की ये टेंडेंसी रहती है कि हम कुछ भी नया शुरू करना होता है तो हम देखिए हमारा दिमाग हमें कैसे बहकाता है, बहलाता है। वो चीज़ आप आज से भी शुरू कर सकते हैं, वो चीज़ आप 1 जनवरी से भी शुरू कर सकते हैं, बट क्योंकि उसको थोड़ा सा सेफ जोन चाहिए तो हमेशा आपको कहेगा अरे 1 जनवरी से। जैसे आप अगर सैटरडे की नाइट को कुछ पढ़ना चाहेंगे तो आपका दिमाग आपको कहेगा मंडे से शुरू करते हैं ना। भाई कुछ पढ़ने के लिए, कुछ शुरू करने के लिए कभी भी कोई मुहूर्त देखना या कोई दिन डिसाइड करना ये आवश्यक नहीं है। तो चलें आगे बढ़ते हैं, फटाफट से शुरू करते हैं आज के एनालिसिस को। और सबसे पहले तो दोस्तों वही, कितने घंटे पढ़े आप, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए ये पूछने का कारण ये है, आप में से कई सारे लोग इसे सीरियसली लेते होंगे, कई सारे लोग इसको बस हवा हवाई बातें लेते होंगे। ये पूछने का कारण ये है कि आपको एटलीस्ट हर समय पर ये लगे कि हाँ आपके पास में कोई है या आपके ऊपर कोई है जो आपको हमेशा ये एहसास कराते रहते हैं कि आपका काम है पढ़ना। और मैं कोशिश हमेशा यही करता हूँ कि सुबह, ठीक है, कि सुबह आपको ये रियलाइज़ करा दूँ कि हाँ भाई अब पढ़ने का टाइम आ चुका है, आज आपको पढ़ना है। तो दिन की शुरुआत दोस्त, all our dreams can come true if we have the courage to pursue them. Truly, बिल्कुल इससे बड़ी बात कुछ नहीं हो सकती। जो जो आप सोचते हो, जो जो आप चाहते हो, वो सब हासिल कर सकते हो दोस्त। मैं एक जीता जागता उदाहरण हूं। अभी तो मुझे बहुत कुछ हासिल करना है, अभी तो मैं बहुत कुछ नहीं भी कर पाया हूं, बट मैं ट्रस्ट मी इतना मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जो जो मैंने सोचा और उसके पीछे अगर मैं लग गया तो वो चीज़ें रियलिटी में होती हुई नज़र आती हैं। यानी कि आप, मैं इसकी इम्पोर्टेंस नहीं बता सकता हूं आपको, बस आपको लगना पड़ेगा, पीछे पड़ना पड़ेगा, कंसिस्टेंटली एक ही जगह पे लगातार प्रहार करते रहना पड़ेगा। ठीक है, चलें।
आज की हेडलाइंस जीडीपी ग्रोथ से रिलेटेड हेडलाइंस है। ये पढ़ा हुआ आर्टिकल है, फिर भी न्यूज़ में आया है तो युद्ध अभ्यास, क्योंकि चाइना को थोड़ा सा उनकी हालत वो मतलब उनको बुरा लग रहा है। Man animal conflict GS paper three, दो आर्टिकल हैं। फिर एक मोदी जी ने लिखा हुआ आर्टिकल, मतलब उनका इंटरव्यू जी ट्वेंटी से रिलेटेड है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, और उसके बाद में हीट वेव्स। ये सारी की सारी चीज़ें आपको कहाँ मिलेंगी? Prashant Tiwari पीडीएफ नाम के टेलीग्राम चैनल पर। कहाँ पर दोस्तों? टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगी। चलो यार ठीक है, ये बताओ मूड कैसा है सभी का, मन कैसा है? चलो पढ़ाई लिखाई तो चलती रहती है, पढ़ेंगे, अगला पढ़ भी लेंगे, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप ये बताइए मन कैसा है आप सभी का? मन ठीक है? देखिए मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। मन हार गया सब हार गए, मन नहीं हारा तो सब कुछ हार गए फिर भी कुछ नहीं हारे। तो याद रखिएगा मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। इस आइडिया को, इस कॉन्सेप्ट को लेकर चलना है आपको लाइफ पर। और ये आप सभी की डिमांड को देखते हुए, आप सभी के जो रिक्वायरमेंट है, जो आप सभी का मतलब चाहत है Prelims 2023 में जो भी एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो सक्सेस इन Prelims ऐसा एक क्रैश कोर्स है जो आपके लिए लॉन्च किया गया है, जो आपके Prelims के अंदर में आपको हेल्प करेगा, जिसका नाम है एस आई पी। क्या नाम है? S I P, S I P plus, यानी कि सक्सेस इन Prelims. इसके अंदर में सारे सब्जेक्ट एक तरीके से क्रैश कोर्स के रूप में कराए जाएंगे। पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो, एनवायरनमेंट हो, ज्योग्राफी हो, जो कोर सब्जेक्ट हैं जो Prelims के अंदर में डायरेक्ट आएंगे, Prelims के अंदर डायरेक्ट आएंगे, वो सारी चीज़ें आपको कराई जाएंगी इस क्रैश कोर्स के अंदर में। और दोस्तों इसकी क्लासेस जो हैं आपकी नाइनटीन्थ December से शुरू हो रही हैं, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। जी हाँ, नाइनटीन December से शुरू हो रही हैं और आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी रोज़ शाम को सात बजे इसकी क्लासेस हुआ करेंगी, तो आप सभी के सभी इसको ज्वाइन करिए। क्रैक Prelims 2023 कितने मिलेगा ये आपको? छः हज़ार रुपये में आपको ये पूरा का पूरा क्रैश कोर्स मिल जाएगा। इसको ज्वाइन करने के लिए लेकिन आपको कोड क्या यूज़ करना है ये आपको इंश्योर करना है इस बार, चाहे आप जो भी लें जहां भी लें, पी आर टी लाइव कोड ही आपको यूज़ करना है। ऐसी ही एन सी ई आर टी है। चलें अब पहले सबसे पहले अपना क्वेश्चन देखना शुरू करते हैं। सब कुछ सी सेट वगैरह सब कुछ सारी चीज़ें होंगी, ठीक है ठीक है ठीक है। चलें तो पहला आर्टिकल देखते हैं, GDP growth dips to 6.3 percent. अब देखिए दोस्त, यहां से आपके लिए ये क्वेश्चन कभी भी नहीं आएगा कि जीडीपी की ग्रोथ रेट 6.2 चल रही है, 6.3 चल रही है, 6.5 चल रही है ना।
आपके लिए यहाँ से कॉन्सेप्ट आएगा। क्या आएगा? कॉन्सेप्ट आएगा। जीडीपी का फॉर्मूला आ सकता है, जीडीपी कैसे कैलकुलेट किया जाता है ये आ सकता है। इवन जीडीपी क्यों ग्रो कर रही है, जीडीपी क्यों ग्रो नहीं कर रही है, मैन्युफैक्चरिंग, ये सब चीज़ें आ सकती हैं। तो थोड़ा सा बात कर लेते हैं इकोनॉमी के अंदर में जीएस पेपर थ्री से रिलेटेड। इकोनॉमी जीएस पेपर थ्री का टॉपिक है। आप सभी जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन आने के बाद में ऑलमोस्ट सारी चीज़ें क्या हो गई थी, एक तरीके से ठप हो गई थी। और उसके कारण में जो इकोनॉमिक ग्रोथ है, जो जीडीपी की हम बात करते हैं, वो क्या हो गई थी, हमारी बिल्कुल स्लो डाउन हो गई थी। और उसके बाद में काफ़ी ज़्यादा कोशिश की जा रही है कि क्या करना है, इकोनॉमी को रिवाइव करना है। क्या करना है, इकोनॉमी को रिवाइव करना। और जीडीपी, जैसे आप मान के चलिए आपका अगर हाइट नापनी हो तो फीट में नाप लेते हैं, किसी के वजन नापना हो तो केजी में नाप लेते हैं। ऐसे ही किसी कंट्री के अंदर में वहाँ की इकोनॉमिक ग्रोथ कैसी चल रही है, तो एक क्राइटेरिया बना रखा है जीडीपी। बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं, उनमें से एक क्राइटेरिया जीडीपी है, ठीक है, जिसके थ्रू हम अंदाज़ा लगाते हैं कि किसी कंट्री के अंदर में इकोनॉमिक ग्रोथ कैसी चल रही है। तो जीडीपी अगर आगे की तरफ जाती है तो हम कहते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़िया चल रही है, और अगर जीडीपी लो डाउन होती है तो हम कहते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ कम हो रही है, ठीक है। तो दरअसल ये कहा जा रहा है कि जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसमें हमें डिप देखने को मिल रहा है। तो ये हर कोई कह रहा है, जो जिनका ये इंटरव्यू है चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर, वो ये कह रहे हैं कि वर्ल्ड के अंदर में अगर देखा जाए तो उसके अंदर में सबसे अच्छी अगर परफॉर्मेंस कोई अगर कर रहा है तो भारत देश कर रहा है, भारत कर रहा है। लेकिन क्योंकि भारत का ट्रेंड रिकॉर्ड ऐसा है कि हम उसके हिसाब से जब कंपेयर करते हैं तो हमें लगता है कि हमारी जीडीपी कम हो रही है क्योंकि हम बहुत अच्छा ग्रो कर रहे थे। लेकिन अगर प्रेजेंट टाइम में कोविड नाइन्टीन के बाद में देखा जाए तो अभी हमारी जीडीपी अच्छी ग्रो कर रही है। दूसरी चीज़, तीसरी चीज़, हर कोई यही आगाह कर रहा है कि आने वाले समय में चैलेंजेस और बढ़ेंगे, क्योंकि रशिया यूक्रेन का क्राइसिस क्या करेगा, इन्फ्लेशन और ज़्यादा बढ़ाएगा। और ऑलरेडी कई बार ये रिलेशन मैं आपको समझा चुका हूँ कि जब जब इन्फ्लेशन बढ़ेगा तब तब सरकार यानी कि आरबीआई की मजबूरी है, जिम्मेदारी है, वो क्या करेगा, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए जाएगा और मनी सप्लाई को क्या करेगा, कम करेगा। और जब वो मनी सप्लाई को कम करता है तो उसका डायरेक्ट इंपैक्ट जीडीपी के ऊपर में पड़ता है, यानी कि ग्रोथ के ऊपर में पड़ता है। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, तो प्लीज़ याद रखिएगा ये एक रिलेशन, हर कोई समझाने की कोशिश कर रहा है आपको, एक रिलेशन समझाने की कोशिश हमेशा रहती है कि मनी सप्लाई एंड जीडीपी यानी कि इकोनॉमिक ग्रोथ। तो ट्रेडिशनली और जनरली ये कहा जाता है कि उस देश के अंदर में इकोनॉमिक ग्रोथ जहाँ ज़्यादा होगी, जहाँ पर मनी सप्लाई ज़्यादा हो, यानी कि लोग क्या कर रहे हो, इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, लोग कंज्यूम कर रहे हो, ज़्यादा सामान खरीद रहे हो। मान के चलिए कोई दस साइकिल बना दे और उसको आप खरीदो ही नहीं तो उसमें जीडीपी में ग्रोथ क्या होगा? तो यानी कि खरीद रहे हो, कंज्यूम कर रहे हो, इन्वेस्ट कर रहे हो, गवर्नमेंट स्पेंड कर रही हो, ये सब मिलाकर क्या होता है, ये मनी सप्लाई इंक्रीज करना होता है। लेकिन मेरे दोस्त यहाँ से एक और परेशानी ये आती है कि जब जीडीपी बढ़ती है यानी कि ग्रोथ की हम बात करते हैं। मैं एक और चीज़ बता दूं, ग्रोथ का मतलब हमेशा एग्जैक्ट जीडीपी नहीं है, बट यहाँ पर हम इसलिए कंपेयर कर रहे हैं क्योंकि हम वाइस वर्सा यूज़ करते हैं भारत के टर्म के अंदर में। जब भी हमें भारत की ग्रोथ के बारे में बात करनी होती है तो हम क्या कहते हैं, जीडीपी इतनी ज़्यादा ग्रो कर रही है, तो इसलिए हम इसको रेफरेंस मान के चल रहे हैं। तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि इसके साथ में इन्फ्लेशन भी आता है, और बहुत सिंपल सरल भाषा में मैंने आपको समझाया है कि इन्फ्लेशन क्यों आएगा। जब लोगों के पास में जॉब है, लोगों के पास में पैसा आ रहा है, उसके कारण में क्या हो रहा है, मतलब पैसा आ रहा है इन द सेंस बहुत ज़्यादा पैसा नहीं, हाथ में स्पेंडिंग अमाउंट है, डिस्पोजेबल इनकम है जिसको वो डिस्पोज कर सकते हैं, चाहे वो दस रुपये, चाहे पचास रुपये, चाहे सौ रुपये। अब जब डिस्पोजेबल इनकम होगी दोस्त, तो उसके कारण में क्या होता है, कंजम्पशन इंक्रीज होता है, डिमांड इंक्रीज होती है। जब कंजम्पशन और डिमांड इंक्रीज होती है तो ये कहा जाता है कि वो डायरेक्टली किसके ऊपर में असर करता है, आपके इन्फ्लेशन के ऊपर में असर करता है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि देश के अंदर में इन्फ्लेशन रिकॉर्ड लेवल पर चल रहा है due to external factors, specially Russia and Ukraine. अब आप में से कई सारे दोस्त होंगे कि भाई रशिया यूक्रेन वहां पर लड़ रहे हैं, भारत देश में क्यों हो रहा है? तो भारत देश में इसलिए हो रहा है क्योंकि रशिया और यूक्रेन के कारण में जो, क्योंकि रशिया क्या है, बहुत ज़्यादा मेजर ऑयल प्रोड्यूसिंग और प्लस में गैस है ना, इसका लेना देना है। तो इन दोनों के कारण में जो इनके प्राइस हैं एनर्जी सेक्टर के अंदर में, वो क्या हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहे हैं। अब आप देखिए एनर्जी सेक्टर बहुत ज़्यादा इमीडिएट रोल प्ले करता है। फॉर एग्जांपल ट्रांसपोर्टेशन ले लीजिए, फॉर एग्जांपल आप अदर प्रोडक्शंस के अंदर में ले लीजिए, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी सारी चीज़ें सब कुछ इसके अंदर में। तो ये क्या करता है, इनडायरेक्टली दूसरे प्रोडक्ट के भी प्राइस को क्या करता है, बढ़ा देता है। तो इसीलिए भारत देश के अंदर में भी हमें इन्फ्लेशन देखने को मिल रहा है। दूसरा आप कह सकते हैं, आप जैसे एग्जांपल लीजिए, इनकी वॉर के कारण में क्या हो रहा है, जो पाम ऑयल है, क्या है, जो पाम ऑयल, पाम ऑयल दोस्तों खाने पीने के सामान में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है, तो उसके भी प्राइस क्या हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो वो भी क्या है, एक इन्फ्लेशन का रूप है। अब इन्फ्लेशन अगर बढ़ेगा तो आरबीआई यानी कि हमारे जो ये क्या है, बैंक वाले चाचा जी हैं, उनकी ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि भैया महंगाई को कंट्रोल में करके रखो, वरना आपके ऊपर में क्वेश्चन उठा लिया जाएगा। अब आरबीआई क्या करता है, जैसे ही इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए जाएगा, वो क्या करेगा, मार्केट में कहेगा और तो कुछ मैं कर नहीं सकता, मार्केट से भैया पैसा ही वापस निकालें तो खरीदोगे कहाँ से, यानी कि मनी सप्लाई को कम कर देता हूँ। अब जैसे ही वो कहते हैं, चाचा साहब कहते हैं कि भाई साहब मैं पैसा वापस ले रहा हूँ, अब बाहर खींचे ले रहा हूँ, तो मार्केट से पैसा कम हुआ यानी कि मनी सप्लाई कम हुई, तो वो फर्दर इन्वेस्टमेंट को भी कम कर देता है, कंजम्पशन को भी कम कर देता है, और अल्टीमेटली ये क्या करता है, जीडीपी के ऊपर में भी इम्पैक्ट डालता है। तो इन शॉर्ट अभी चीज़ें रिवाइवल मोड के अंदर में चल रही हैं। अभी ऐसा नहीं है कि हमारी इकोनॉमी रिवाइव कर चुकी है, अभी ऐसा नहीं है कि हमारी इकोनॉमी रिवाइव नहीं कर रही है, दोनों चीज़ें हो रही हैं। लेकिन आने वाला एक से डेढ़ साल बहुत ज़्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है, जो ये बताएगा कि हमारी इकोनॉमी सही मायने में रिवाइव कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, ठीक है। और एक और चीज़, ठीक है, यहाँ पर एक और चीज़ समझिए, वो यही कह रहे हैं, चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र ये कह रहे हैं कि भाई साहब हमारी जो इकोनॉमी है उसकी रिकवरी सही चल रही है पेंडेमिक से, अभी भी चल रही है और ऑन रिकॉर्ड है, क्योंकि अभी हम क्या है 6.8 से लेके 7 के रियल जीडीपी के टर्म में इस साल तक हम पहुंच जाएंगे, ठीक है। लेकिन जो कहा जा रहा है कि manufacturing sector and mining sector, वहां पर जो आउटपुट है वो क्या हुआ है, कम हुआ है। क्या हुआ है, वो कम हुआ है, जिसके कारण में जीडीपी के जो नंबर हैं हमें कम देखने को मिल रहे हैं। <coughs> तो जीडीपी की फुल फॉर्म क्या है? Is the total monetary और market value. This is very important, please थोड़ा सा फोकस रहिए, इकोनॉमी का बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। क्या बात करी गई है? मॉनेटरी। क्या बात करी गई है? मॉनेटरी, यानी कि अगर आप मान के चलिए एक बिस्किट खरीदने जा रहे हो, उसकी मार्केट के अंदर में क्या वैल्यू है, मॉनेटरी क्या वैल्यू है, दस रुपए का है, आठ रुपए का है, पांच रुपए का है, छह रुपए का क्या है, यानी कि उसकी मॉनेटरी वैल्यू कंट्रीब्यूट करती है जीडीपी के कैलकुलेशन के अंदर में। तो मॉनेटरी वैल्यू के अंदर में तो क्या हो जाएगा, ऐड एक और चीज हो जाएगी, क्या, इन्फ्लेशन भी ऐड हो जाएगा, टैक्स भी ऐड हो जाएंगे। इसीलिए हम real GDP, nominal GDP, GDP deflator, ये सब की बात करते हैं। तो प्लीज़ याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। तो मैं आपको समझाता हूँ। मान के चलिए इस देश के अंदर में आप तीन बार ओला सर्विस बुक करते हो। अब ये क्या है, सर्विस है, क्या है, सर्विस है, और इसके लिए आपने हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ पे किए, तो ये आप समझ लो ये आपके जीडीपी के अंदर में क्या हो गया, काउंट हो गया। अगर आपने एक बिस्कुट खरीदा दस रुपए का, तो यानी कि ये क्या हो गया, जीडीपी के अंदर में काउंट हो गया। तो इसको कैलकुलेट करने का बहुत अच्छा तरीका, प्लीज ये डेफिनेशन याद रखिएगा। क्या बात कर रहे हैं, टोटल मॉनेटरी वैल्यू। हम वॉल्यूम की बात नहीं कर रहे, हम इसकी बात नहीं कर रहे कितने टन कितने मैट्रिक, ये सारी चीजें नहीं, हम ये बात कर रहे हैं मॉनेटरी वैल्यू, यानी कि मार्केट के अंदर में अगर कोई चीज आई है और उसकी कोई मॉनेटरी वैल्यू है और उसको कोई अगर कंजम्पशन कर रहा है, जीवी, अ, मतलब क्या नाम है, कंज्यूम कर रहा है, तो अल्टीमेटली ये क्या चीज हो गई है दोस्तों, ये कंजम्पशन बेस्ड हमारी इकोनॉमी, और इसको हम बोलेंगे जीडीपी के अंदर में कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। और क्या है इसके अंदर में गुड्स एंड सर्विसेज दोनों चीजें होती हैं, प्लीज याद रखिएगा, फिनिश्ड गुड और स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर में। अब इसकी डेफिनेशन ये देख लीजिए, आप और मैं कुछ खरीदते हैं वो भी जीडीपी के अंदर में कंट्रीब्यूट करता है। इसीलिए दोस्तों आपको पता होगा जैसे ही जीडीपी के नंबर गिरने शुरू होते हैं, जो हमारी गवर्नमेंट होती हैं वो क्या करती हैं, वो ये इंश्योर करने की कोशिश करती हैं कि जो आप और मैं जो खरीद रहे हैं, जो कंज्यूम कर रहे हैं, वो थोड़ा सा इंक्रीज कर रहे हैं। इसलिए रिलैक्सेशन, टैक्स में रिबेट, ये सब चीज़ें प्रोवाइड की जाती है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा खरीदिए।
ग्रॉस प्राइवेट इन्वेस्टमेंट, अब हमारे सारे कई सारे लोग इन्वेस्ट भी करते होंगे, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट होती होगी, वो भी चीज़ होती है इसके अंदर में, ठीक है, ठीक है। गवर्नमेंट की इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट की स्पेंडिंग एंड एक्सपोर्ट इंपोर्ट। ये एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट हम करते हैं, लेकिन हमारा इंपोर्ट ज़्यादा होता है, इसलिए ये वाला फैक्टर हमेशा माइनस में हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें मिलकर क्या होती है, जीडीपी के अंदर में कंट्रीब्यूट करती हैं। जीडीपी की कैलकुलेशन यहीं से होती है। बफर नहीं हो रहा है दोस्त, मेरे ख्याल में बफर तो नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हो रही हैं। तो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर का भी जिक्र हुआ है। चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है? जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर में रहते हैं, उनकी रैंक सेक्रेटरी रैंक के ऑफिसर होते हैं वो, ठीक है। एक और याद रखिएगा, वो जो इंडियन इकोनॉमिक सर्विस होती है उनको सभी को ये क्या करते हैं, मैनेज करते हैं, कैडर को कंट्रोल करते हैं। वो क्या होते हैं, इकोनॉमिक जो डिवीजन है उसके क्या होते हैं, हेड होते हैं। एक और चीज़ है, डायरेक्ट अपना फाइनेंस जो मिनिस्टर हैं उनको रिपोर्ट करते हैं। और एक और चीज़ आपको पता होगी, इकोनॉमिक सर्वे भी इन्हीं के द्वारा क्या किया जाता है, प्रिपेयर किया जाता है। तो जनवरी फरवरी में बहुत ज़्यादा ये न्यूज़ में आने वाले हैं। तो दोस्त अभी हमने जीडीपी का देख लिया, तो जीडीपी कैसे बढ़ी जा सकती है या हमारे देश के अंदर में इकोनॉमी को कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है, उसके पीछे एक कॉन्सेप्ट है कंजम्पशन बेस्ड इकोनॉमी। देखिए, एक मतलब आप सभी ने इकोनॉमी पढ़ी होगी, इकोनॉमी के अंदर में डिमांड एंड सप्लाई का गेम चलता है। क्या? डिमांड एंड सप्लाई। जो आ, सबसे बड़े इकोनॉमिस्ट रहे वो तो कहते थे कि तोते को भी डिमांड एंड सप्लाई रटवा दो तो भी वो भी अपने आप को इकोनॉमी समझने लग जाता है। फॉर एग्जाम्पल, एक कोई फर्म है आई नाम की, वो पांच बिस्किट के पैकेट प्रोड्यूस करती है, क्योंकि उसने अज्यूम किया, उसको ये रियलाइजेशन हुआ है कि पांच उसके बिस्किट के पैकेट क्या होंगे, उसकी डिमांड है। फॉर एग्जाम्पल, अगर ये डिमांड इंक्रीज होती है, क्या होती है, डिमांड इंक्रीज होती है और सप्लाई इंक्रीज नहीं हो पाती है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, डिमांड पुल इन्फ्लेशन। यानी कि पहले सिर्फ पांच लोग आते थे पांच बिस्किट लेने के लिए, अब दस लोग आ गए, दस लोग आके डिमांड करने लग गए, यानी कि इसके कारण में इन्फ्लेशन बढ़ रही है। दूसरा सिनारियो भी देख लीजिए, पांच लोग अभी भी बिस्किट लेने आ रहे हैं, लेकिन ये कंपनी काम नहीं कर पा रही, इसकी सप्लाई क्या हो गई है, ठप हो गई है। क्या हो गई है, ठप हो गई है। तो अगर मान के चलिए, क्योंकि लोग तो अभी भी कर रहे हैं और कोई सप्लाई करके सिर्फ एक ही बिस्किट ले आया, तो ये क्या हो जाएगा, सप्लाई साइड इन्फ्लेशन, सप्लाई के कारण में इन्फ्लेशन हो रही है। ठीक है, एक और चीज समझ में आ गई। अब दरअसल आपको मैंने बताया कि जीडीपी बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट ज़्यादा फोकस इस चीज़ पे करती है कि आप और हम कुछ कंज्यूम करें। अब कंज्यूम हम हवा तो कर नहीं रहे होंगे। ये अप्रोच इस तरीके से चलती है कि अगर देश के अंदर में जीडीपी को कैलकुलेट करने का मतलब क्या है, वो ये कहते हैं अगर मान के चलिए जीडीपी के अंदर में हम कैलकुलेट कर रहे हैं, देखिए फॉर्मूला क्या है, हम ये कह रहे हैं प्राइवेट कंजम्पशन, अगर कुछ कंज्यूम हो रहा है तो वो क्या कंज्यूम हो रहा होगा, कोई प्रोडक्ट या कोई सर्विसेज। और ये जो प्रोडक्ट एंड सर्विसेज हैं ये कोई ना कोई तो प्रोवाइड कर रहा होगा, कोई मैन्युफैक्चर कर रहा होगा।
अब जो कोई प्रोवाइड कर रहा है, कोई मैन्युफैक्चर कर रहा है, यानी कि अल्टीमेटली ये हमारे प्रोडक्शन को क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। यानी कि अगर कंजम्पशन इंक्रीज होगा तो प्रोडक्शन क्या होगा, इंक्रीज होगा, यानी कि मार्केट के अंदर में धीरे धीरे और ज्यादा प्रोडक्शन होगा। ये दूसरा, अगर मान के चलिए कहीं पर कोई इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो इन्वेस्टमेंट होने के कारण में क्या हो रहा है, फर्दर किसी और की तो वो इनकम होगी, किसी और के लिए वो जॉब होगी, जो फर्दर जाके क्या करेगा, कंज्यूम करेगा। तो यानी कि इसीलिए हम बार बार फोकस करते हैं, क्या बोलते हैं, एक्सपेंडिचर बेस्ड इकोनॉमी। ये वर्ड हम बार बार यूज करते हैं। तो मैंने थोड़ा सा आपको एक पूरा ये देने की कोशिश करी है। तो इकोनॉमी, इन्फ्लेशन, जीडीपी, ये सारे रिलेशन याद रखिएगा, एग्जाम में आ सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आ सकती हैं, ठीक है। मेरे ख्याल में बहुत ईजीली तरीके से मैं समझाने की कोशिश करता हूँ, आसानी से, मैं कभी भी कॉम्प्लिकेट नहीं करता हूँ। फिर भी अगर किसी को कोई डाउट इसमें से रह जाता है तो आप मेरे साथ इस सोशल मीडिया वगैरह पर कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल है भैया युद्ध अभ्यास। कल ही पढ़ा था आपने कि युद्ध अभ्यास जो एक्सरसाइज है किसके किसके बीच में है, इंडिया एंड यूएस के बीच में एक्सरसाइज है। अब इंडिया एंड यूएस के बीच में ये एक्सरसाइज कहाँ पर हो रही है, तपोवन में हो रही है। कहाँ पर? तपोवन में हो रही है। कहाँ पर है ये तपोवन? उत्तराखंड के अंदर में, है ना। अब चाइना ये कहता है कि उत्तराखंड में जो एक्सरसाइज हो रही है वो उसकी बॉर्डर यानी कि एलएसी जो जहां पर जो पूरा डिस्प्यूट चल रहा है उसके बहुत करीब है, इसलिए उसको थोड़ी सी क्या है, चिंता है। वो कह रहा है इसलिए उसको बहुत बड़ी क्या है, चिंता है। दूसरी चीज आपको पता होगा, इंडिया जब वोस्तोक एक्सरसाइज में गया था, जो कौन कंडक्ट करा रहा था, रशिया करा रहा था, तब बड़ी समस्या हो गई थी किसको, तब हो गई थी किसको, यूएसए को समस्या हो गई थी। लेकिन अभी याद रखिए युद्ध अभ्यास, तो युद्ध अभ्यास से बीजिंग को बहुत बड़ी क्या है इस समय, बहुत बड़ी चिंता चल रही है कि एलएसी के पास में कर रहे हो, हमारा बॉर्डर सिक्योरिटी का कंसर्न है। भारत को ये कह रहा है कि भारत और चाइना के बहुत अच्छे संबंध हैं और आने वाले समय पे और अच्छे संबंध रह सकते हैं, हमें दूसरी कंट्री को इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए। इवन उन्होंने यूएस को भी बोला कि यूएस को इंडिया और चाइना के रिश्ते ख़राब नहीं करने चाहिए। चाइना बहुत बार आरोप लगाता रहता है कि यूएस अपने फ़ायदे के लिए भारत का इस्तेमाल कर रहा है चाइना के खिलाफ। लेकिन इन सब चीज़ों के अलावा हमें ये देखना है कि भारत के लिए सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो Prelims के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बट फॉर मेंस ये हमारे रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वर्ल्ड को अगर मैं कई बार ये चीज़ आपको बता चुका हूँ कि वर्ल्ड को अगर देखा जाए, ठीक है, कहाँ पर हो रही है, एक तरफ रशिया है और एक तरफ यूएस है और एक तरफ चाइना है। आप इसको भी अलग नहीं कर सकते, बल्कि मैं यूएस और चाइना को रखने की ज़्यादा प्रेफर करूंगा। तो ये दोनों की तरफ में चल रहा है और इधर है हमारा प्यारा भारत।
अब भारत की जब जब किसी के साथ नज़दीकियाँ बढ़ेंगी तब तक और एक दूसरे को क्या होता है, परेशानी होती रहती है। फॉर एग्जाम्पल रशिया के साथ में हमारे रिश्ते बढ़ेंगे, हम ऑयल खरीदेंगे, डिफेंस इक्विपमेंट खरीदेंगे, हम वहाँ से क्या करेंगे, अभी रिसेंट टाइम में हमने क्या किया, हम ट्रेड रेट रूट इस्टेब्लिश करेंगे, इवन हम वोस्तोक एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करेंगे। तो यहाँ पर पेट में दर्द होगा किसके, यूएसए के। और यूएसए के पेट में दर्द होने के कारण में क्या करेगा, यूएसए इनडायरेक्ट धमकी देने की कोशिश करेगा कि वैसा हम पाकिस्तान के साथ अच्छे संबंध बना लेंगे, जैसे हम सब मार्केट में बार्गेनिंग नहीं करते हैं, आ रहे हो मैं जाऊँ, दे रहे हो पचास रुपये दे रहे हो या मैं उस वाले पे जाऊँ, वो वाला हिसाब किताब होता है। वैसे ही दोस्तों जब हम यूएसए के साथ में क्वाड में भाग लेते हैं, यूएसए के साथ में हम युद्ध अभ्यास में भाग लेते हैं, तो पेट में दर्द होता है चाइना के भी, और कहीं ना कहीं थोड़ी सी चिंता रशिया को भी हो जाती है, ठीक है। और जब हमारे संबंध चाइना के साथ अच्छे होते हैं, कैसे मैं बताता हूँ, जितना एग्रेसिवली हम चाइना मतलब पाकिस्तान के बारे में बोलते हैं और कंट्रीज के बारे में बोलते हैं, चाइना के बारे में कभी नहीं बोलते, इतना सब कुछ एडवर्स होने के बाद भी। तो यूएसए वाले कहते हैं यार हम तुम्हारे लिए लड़ मर रहे हैं, हम तुम्हारे लिए सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन तुम तो कुछ कह ही नहीं रहे हो। तो उनको किसके इसके बारे में दर्द होता है। यानी कि इस समय पर वर्ल्ड पावर के अंदर में जो भी कहो, जैसे भी कहो, जितनी ही बड़ी एक्सिस है, जितनी बीच में कंट्रीज हैं, उनमें भारत का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है। तो ये प्लीज़ इस चीज़ को नोट करके रखिएगा कि ऐसी एक्सरसाइज बहुत सारे मैसेज देती हैं। ये एक्सरसाइज इसलिए भी आने वाले समय पर, ठीक है, ठीक है, इंडिया इसलिए क्योंकि विश्व के अंदर में आने वाले दस साल के अंदर में सबसे बड़ी जनसंख्या भारत में होगी। और जनसंख्या होने का मतलब ये नहीं होता कि इतने सारे लोग उनके साथ खड़े हैं, नहीं, इतनी बड़ी इकोनॉमी, इतनी बड़ी मार्केट है ये, मेजर रीजन यही है। और इसीलिए आप देखेंगे कि चाइना के साथ में यूएस के चाहे जितने एडवर्स रिलेशन हो जाए, लेकिन कभी भी वो चाइना के ऊपर में ट्रेड सैंक्शंस ये वो ये चीज़ें नहीं लगाते हैं। क्यों नहीं लगाते हैं? क्योंकि चाइना इस समय पर विश्व की सबसे बड़ी जनसंख्या वाला देश है, सबसे बड़ी मार्केट है, ठीक है, क्लियर है? तो ये प्लीज इन चीज़ों को याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है? तो प्लीज याद रखिएगा। नेक्स्ट है मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। अब ये न्यूज़ है, बट मैं इसको आपको as a GS paper three के अंदर में, क्योंकि एनवायरनमेंट है, आप सभी जानते हैं कि ह्यूमन एंड एनिमल जो कॉन्फ्लिक्ट है, वैसे ये मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट नहीं होना चाहिए था वर्ड, हिंदू न्यूज़पेपर को ये वर्ड लिखते समय पर चूज ऐसा करना चाहिए था जो जेंडर न्यूट्रल हो, यहाँ पर वर्ड यूज करना चाहिए था ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। लेकिन वो ये समझाने की कोशिश कर रहे होंगे कि बाय नेचर ह्यूमन के अंदर में अगर देखा जाए तो मैन का कॉन्फ्लिक्ट हर जगह होता है, महिला तो सु-, सुलझी रहती हैं ज़्यादातर, ये भी एक बहुत अच्छा पर्सपेक्टिव हो सकता है। लेकिन मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि wild life trust of India वो एक एनजीओ है और उन्होंने जो केरल के अंदर में जो एक ग्रुप है, उनके एफर्ट को क्या किया है, रिकॉग्नाइज किया है और उनको अवार्ड देने का अनाउंस किया है। कौन सा एफर्ट? अब इसको थोड़ा सा लॉन्गर पर्सपेक्टिव में देखिए। दरअसल दोस्तों आप सभी जानते हैं कि हमारे देश के अंदर में बहुत सारा एरिया क्या है, प्रोटेक्टेड एरिया है, है ना। और हम सभी जो लोग हैं, जो इंसान हैं, हम सभी क्या कर रहे हैं, प्रोटेक्टेड एरिया के आसपास में क्या कर रहे हैं, एनक्रोच कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, एनक्रोच कर रहे हैं, यानी कि उनके आसपास में, फॉरेस्ट एरिया के आसपास में क्या बना रहे हैं, हाईवेज बना रहे हैं, ठीक है। हम एनक्रोच करके घर बना रहे हैं। इवन आजकल तो ये बहुत तगड़ा चल गया है कि नेशनल पार्क के अंदर में या आसपास में रिजॉर्ट बनाने वाला, मतलब समझ नहीं आता मुझे क्या चीज़ें चल रही हैं, कहाँ कहाँ तक जाकर हम क्या करेंगे, सारी चीज़ें करेंगे, ठीक है। तो ये सब हो रहा है। अब इसके कारण में क्या हो रहा है, ह्यूमन एंड एनिमल का कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है। वो अपनी जगह सही है, हम जा रहे हैं वहाँ पर, ठीक है। वो तो ये कहते हैं कि भैया ये तो कल तक तो मैं यहाँ घूम रहा था, आज तुमने रिजॉर्ट बना दिया तो तुम क्या चाहते हो मैं यहाँ ना घूमूँ। तो इसके कारण में क्या होता है, जान माल का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, लाइफ, बहुत सारी लाइफ, लाइवलीहुड, इन सब चीज़ों का बहुत सारा नुकसान हो जाता है। तो इसलिए गवर्नमेंट का एंड जो भी नेचर को कंजर्व कर रहे हैं उन सभी का फोकस है कि ये जो कॉन्फ्लिक्ट है इसको कैसे कम किया जाए, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट के अंदर में सिर्फ इंसानों का ही नुकसान नहीं हो रहा, कई बार इस कॉन्फ्लिक्ट के कारण में, हमारी निर्दयता के कारण में जानवरों का, इन एनिमल का भी क्या हो जाता है, नुकसान हो जाता है। तो उसके लिए बहुत सारे एफर्ट चलाए जा रहे हैं। फॉर एग्जांपल जैसे ये प्रोटेक्टेड एरिया है, तो प्रोटेक्टेड एरिया के आसपास में क्या किया जाएगा, रिजर्व एरिया बनाया जाता है, बफर एरिया बनाया जाएगा। वो इसीलिए कि क्या हो, ट्रांजिशन मिल सके। फॉर एग्जांपल जैसे आपने देखा होगा कई सारे नेशनल पार्क के अंदर में हम हाईवेज बना देते हैं। क्या करते हैं, हाईवे बना देते हैं लोगों के आने जाने के लिए। तो कई बार क्या होता है, रात के टाइम पे नाइट के अंदर में क्या किया जाता है, उसको बंद कर दिया जाता है कि उसको ट्रैवल, मतलब उसको ओपन नहीं किया जाता आम जनमानस के लिए। कई बार तो ऐसा भी हुआ कि हाईवे बना दिए गए हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया कि नहीं, इस हाईवे का यूज़ नहीं किया जा सकता क्योंकि ये क्या करेगा, एनिमल और उनके जो नेचुरल लैंडस्केप है उसको क्या करेगा, हर्ट करेगा। रिसेंट टाइम में बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे देखे गए ह्यूमन एंड एलिफेंट के कॉन्फ्लिक्ट वाले। हमने एनिमल वाला देखा, एनिमल के बाद में ह्यूमन एंड एलिफेंट के कॉन्फ्लिक्ट को देखा, जहां पर कई बार देखा गया कि एलिफेंट को नुकसान पहुंचाया गया। इवन एक जगह पे तो ऐसा हमने देखा कि क्या किया, एलिफेंट को के पेड़ मुंह में बम, यानी कि अनानास के अंदर है, पाइनएप्पल के अंदर है, बम रखा गया और वो फूटा। मतलब आप सोच सकते हो कितना वर्स्ट एक्सट्रीम एग्जाम्पल है। वैसे ही कई बार जब कॉन्फ्लिक्ट में आते हैं तो बहुत सारे जान माल का नुकसान ह्यूमन के साइड से भी होता है। इसलिए हमने कई सारे क्या किए हैं, इनिशिएटिव्स लिए हैं जिसके तहत में हम ये कोशिश कर रहे हैं कि ह्यूमन एंड एनिमल के कॉन्फ्लिक्ट को रोका जा सके। जैसे फॉर एग्जांपल कई सारे फॉरेस्ट एरिया में हमने जो हमारी प्रेजेंस है उसको लिमिट करने की कोशिश करी है, टाइम डिसाइड किया है। इवन एलिफेंट वाला जो कॉन्फ्लिक्ट है उसके लिए आपको पता होगा, एक अगर आप सभी को बिल्कुल थोड़ा सा भी ध्यान होगा, एक स्कीम शुरू की गई थी नेशनल हनी मिशन के तहत में, जहां पर क्या किया जाएगा, कॉरिडोर बनाए जाएंगे और वहां पर दोनों तरफ में क्या किए जाएंगे, मधुमक्खी के छत्ते लगाए जाएंगे। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। क्या किया था, नेशनल हनी मिशन के तहत में एक स्कीम शुरू की गई है जहां पर एलिफेंट कॉरिडोर्स को क्या किया जाएगा, आइडेंटिफाई किया जाएगा और वहां पर क्या किया जाएगा, जहां से एलिफेंट्स गुजरते हैं वहां पर क्या किया जाएगा, मधुमक्खी के छत्ते लगाए जाएंगे। तो इससे क्या होगा, एलिफेंट इधर उधर रास्ता नहीं जाएगा, वो सीधे स्ट्रेट इसमें, क्योंकि वो कंट्रोल करने की एक तरीके का ये बैरियर बन जाएगा। और साथ में ये क्या करेगा, अपना जो नेशनल हनी मिशन है, यानी कि जो मधुमक्खी चाहिए हमें, वो मधुमक्खी से जो हमें शहद चाहिए वो भी मिल जाएगा, और साथ में आपका जो एलिफेंट और ह्यूमन का जो कॉन्फ्लिक्ट होता है उसको भी कम कर दिया जाएगा। बहुत सारी चीज़ें कोशिश की जा रही हैं, जैसे बफर जोन ऑलरेडी मैंने आपको बताया, तो ह्यूमन एंड एनिमल के कॉन्फ्लिक्ट को कम करने के लिए बहुत सारे डिटेल्ड प्रोग्राम चल रहे हैं। उसी के अंदर में दोस्तों ये क्या है, वाइल्ड लाइफ ट्रस्ट की तरफ से ये अवार्ड दिया जा रहा है। तो वाइल्ड लाइफ ट्रस्ट क्या है, एक नॉन प्रॉफिट कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन है, एनजीओ है, ठीक है, क्लियर है, जो क्या करती है, इंडिया का जो नेचुरल हेरिटेज है उसको कंजर्व करने के लिए काम करती है, ठीक है। नई दिल्ली के अंदर में इसका हेड ऑफिस है, ठीक है, चले, ठीक है, ठीक है, चलें नेक्स्ट आर्टिकल है आपका an Indian recipe to quell micro nutrient malnutrition. Already पढ़ा हुआ टॉपिक है ये, फिर भी हम इसको थोड़ा सा डिटेल में करने की कोशिश करेंगे। माल न्यूट्रिशन, कुपोषण, न्यूट्रिशन सफिशिएंट अमाउंट में नहीं मिल पाना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। हंगर इंडेक्स के अंदर में अभी आपने रैंकिंग देखी है हमारी, फाओ की रिपोर्ट के अंदर में देख लें, डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट में देख लें, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में देख लें, इवन दोस्तों नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की रिपोर्ट में देख लें, तो हमें ये चीज पता चलती है कि स्टंटिंग है, वेस्टिंग है, एनीमिया है, अंडरवेट है, ये सारी परेशानियां हैं नो डाउट। और इनकी सभी परेशानियों का एकमात्र रीजन है क्या, माल न्यूट्रिशन, कुपोषण, न्यूट्रिशन सफिशिएंट अमाउंट में नहीं मिल पाना। अब न्यूट्रिशन सफिशिएंट अमाउंट में नहीं मिल पाता है, वो क्यों नहीं मिल पाता, उसके कई सारे कारण हैं। उसके सबसे पहला कारण ये होता है दोस्तों, फाइनेंशियल कंडीशन। परिवार के अंदर में फाइनेंशियल कंडीशन, एनीमिया खासतौर पर महिलाओं में ज्यादा, हमें लड़कियों में ज्यादा देखने को मिलती है, जहां पे जिसको हम कम हीमोग्लोबिन हो गया ये वाली बात बोलते हैं ना, तो लड़की के जैसे ही मामला आता है हम हमेशा कहते हैं कि हीमोग्लोबिन कम हो गया होगा, रेड ब्लड सेल्स इनका कम हो जाना, ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी का कम हो जाना। तो ये क्यों होता है, उसके पीछे मतलब पहले हम बात करेंगे बच्चे, इन जनरल। फिर हम महिलाओं के ऊपर में बात करेंगे। तो यार याद रखिएगा कि फाइनेंशियल कंडीशन परिवार के अंदर में वो डिराइव करती हैं कि आप क्या न्यूट्रिशन लेंगे। अगर कहीं पर किसी के परिवार में अच्छा है, इनकम है, एक समय था जब हमारे यहाँ पर हम, मैं पर्सनल, देखिए कभी भी अपना संघर्ष और अपनी कंडीशन कभी भी नहीं छुपाना चाहिए। एक समय था जब हमें ऐसा लगता था कि किशमिश, काजू, बादाम, अखरोट, ये सब चीज़ें खाना ये बहुत प्रिविलेज वाली बात है। अब अगर हम फाइनेंशियल लेवल पर उतना स्टेबल हुए हैं और नहीं मिलता था फाइनेंशियल लेवल पर, अब हम स्टेबल हुए हैं तो हमें वो चीज़ें डेली मिलती हैं, हमारे घर में वो रखी रहती हैं चीज़ें। तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ज़्यादा डिराइव करती है न्यूट्रिशन चीज़ों को, बहुत ज़्यादा डिराइव करती है। दूसरी चीज़ उसके बाद में फिर गर्ल्स के पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो गर्ल्स के पर्सपेक्टिव में परेशानी आती है कि अगर कोई परिवार अफोर्ड कर भी पा रहा है तो उसमें सबसे पहले प्रायोरिटी देगा किसको, अपने बेटे को। तो इन सब कारणों से, इन सब कारणों से हमें नजर आता है कि जो माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम है, देखिए ये तो मैंने आपको एक सोसाइटी वाली प्रॉब्लम बोली, लेकिन माल न्यूट्रिशन मेजर अगर देखा जाए तो पुअर जो पॉपुलेशन है उसके अंदर में हमें क्या है, माल न्यूट्रिशन देखने को मिलता है, नो डाउट। और माल न्यूट्रिशन यानी कि सफिशिएंट अमाउंट में न्यूट्रिशन नहीं मिल पाना, ये इसके कारण में बहुत बड़े क्या होते हैं, चैलेंजेस होते हैं। उस दिन हमने एक आर्टिकल पढ़ा था कि शुरू के थाउजेंड डेज यानी कि मोटा मोटा लगा लिया जाए तो तीन साल ये हमारी ब्रेन का 85% क्या करते हैं, ग्रो कर देते हैं। हमारे ब्रेन की जो ग्रोथ है वो 85% इन्हीं थाउजेंड डेज के अंदर में होती है। यानी कि इन थाउजेंड डेज के अंदर में सबसे ज्यादा क्या होती है, न्यूट्रिशन की जरूरत होती है। लेकिन जो परिवार गरीब हैं वहां पर हमें ये चीज नहीं देखने को मिलती। पुअर लोग, जो पिछड़ा इन लोग हैं, जो जो क्या मैं फाइनेंशियली नहीं अफोर्ड कर पा रहे, वहां पर ही देखने को मिल रहा है। दूसरा प्रूवन रिपोर्ट है डब्ल्यू एच ओ की, जो ये कहते हैं कि प्रेगनेंसी के समय पर विमेन को अगर न्यूट्रिशन नहीं मिले तो ना सिर्फ वो बच्चे के ऊपर में इंपैक्ट करते हैं, बल्कि वो विमेन के ऊपर में भी क्या करते हैं, डायरेक्टली इंपैक्ट करते हैं। और वो लॉन्ग लास्टिंग, लाइफ लॉन्ग क्या कर दे जाते हैं, बहुत सारे इश्यूज दे जाते हैं। आप सभी ने एक और चीज़ देखी होगी, आपके, आप सभी के आ, घर घर के आसपास में जहाँ पर कई बार ये इंसिडेंस हुआ होगा कि कई बार कहा जाता है इनका शरीर में परेशानी आई प्रेगनेंसी के दौरान में, तो वो भी एक बहुत बड़ा न्यूट्रिशन की वो बहुत बड़ा एक इशू रहता है। तो सारी चीज़ें, ठीक है। तीसरी चीज़ यहाँ पर आप एक और चीज़ नोट करेंगे, तो इस चीज़ को खत्म करने के लिए, कम करने के लिए बहुत सारी स्कीम्स चलाई जा रही हैं। आपको पता है पोषण अभियान, फिर सितंबर महीने का पोषण माह अभियान, बहुत सारी चीज़ें चलाई जा रही हैं, है ना, सारी चीज़ें चलाई जा रही हैं, मिड डे मील चलाया जा रहा है, ठीक है।
आंगनबाड़ी के अंदर में क्या में न्यूट्रिशन पैकेट्स दिए जा रहे हैं, सारी चीज़ें की जा रही हैं। इवन दोस्तों जो विमेन हैं, अगर मैं आपको बताऊं, विमेन को आपको पता है ना मातृवंदना योजना, जिसके तहत में हम कह रहे हैं पाँच हज़ार प्लस एक हज़ार इतने रुपए देंगे महिला को प्रेगनेंसी के दौरान में, इंस्टॉलमेंट के अंदर में। वो एक्चुअल में उसका जो ऑब्जेक्टिव है कि जो उनके वेजेस का लॉस हो रहा है उसको कंपनसेट करना, प्लस में जो उनको न्यूट्रिशन वैल्यूज चाहिए, जो न्यूट्रिशन के पैकेट चाहिए वो उनको देना, ये रीजन है। तो न्यूट्रिशन इस समय पर बहुत बड़ा एक इशू है। तो उसके अंदर में दोस्तों भारत के अंदर में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है राइस, चावल। सरकार कह रही है यार हम सब चीजें कर रहे हैं, नेशनल फूड सिक्योरिटी के तहत में हम सारी चीजें कर रहे हैं, हम नेशनल फूड सिक्योरिटी के तहत में हम क्या नाम है राशन भी दे रहे हैं, सब चीज़ें कर रहे हैं, लेकिन फिर भी माल न्यूट्रिशन वाली प्रॉब्लम क्लियर नहीं हो रही है, कर, नहीं हो रहा। तो इसके लिए उन्होंने कहा कि हमारे देश के अंदर सबसे ज़्यादा क्या खाया जाता है, चावल। मतलब इसे जनरली लीजिएगा, हम रिस्पेक्टिवली बात करें, भारत आप और एक दो लोगों से नहीं बनता, भारत के अंदर में एक सौ इक्यावन करोड़ लोग हैं, तो हम उसके रिस्पेक्ट में अगर रेशियो निकाल कर देखें तो हमें नजर आता है चावल सबसे ज़्यादा खाया जाता है। तो हमने कहा कि क्यों ना इसके अंदर में हम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को ऐड कर दें। अब कई सारे लोगों ने कहा कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को इसमें कैसे ऐड किया जा सकता है, तो जो न्यूट्रिशन है, जो न्यूट्रिएंट्स हैं, उनको हम आर्टिफिशियली राइस के अंदर में क्या करें, ऐड करें, और उसी राइस को हम बोलेंगे फोर्टिफाइड राइस। क्या बोलेंगे? फोर्टिफाइड राइस। तो आपसे पूछा जाएगा what do you mean by fortified rice, तो क्या आर्टिफिशियली ऐड करना क्या माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को किसके अंदर में, राइस के अंदर में, उसको बोलेंगे हम फोर्टिफाइड राइस। और फिर इस राइस को यानी कि इस चावल को क्या करना, पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू, मिड डे मील के थ्रू, इन सब के थ्रू क्या करना, डिस्ट्रीब्यूट करना, जिससे दोस्त क्या होगा, आपकी जो माइक्रो न्यूट्रिशन की जो प्रॉब्लम है, जो माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम है, उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन यहां पर एक और परेशानी है। क्या परेशानी है? क्योंकि आप जब माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को ऐड कर रहे हो तो उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट क्या ऐड कर रहे हो, आयरन। क्योंकि दोस्तों एनीमिया के अंदर में आयरन की बहुत ज़्यादा क्या हो जाती है, कमी हो जाती है, और एनीमिया विमेन को बहुत ज़्यादा इंपैक्ट कर रहा है ड्यू टू एक और बहुत रीज़न होता है इंपॉर्टेंट, क्या, मेंस्ट्रुएशन साइकिल पीरियड्स, ठीक है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आयरन की कमी होना एनीमिया के अंदर में। तो ये कोशिश की जा रही है कि ना आयरन दिया जाए राइस के थ्रू फोर्टिफाई करके। लेकिन एक और परेशानी है, कई सारी ऐसी बीमारियां होती हैं जहां पर ज़्यादा आयरन होना, यानी कि आयरन की क्वांटिटी ज़्यादा होना, क्योंकि उनका शरीर उस कंडीशन में उस आयरन को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, डिसॉल्व नहीं कर पाएगा, डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा। इसके कारण उनकी बीमारी और ज़्यादा क्या हो सकती है, खतरनाक हो सकती है, घातक हो सकती है।
ठीक है, क्लियर है? तो प्लीज़ याद रखिएगा सारी की सारी चीज़ें। तो ये भी एक इंसिडेंस हमें देखने को मिला कई सारे ट्राइबल एरिया में, स्पेशली छत्तीसगढ़ के कई सारी ट्राइबल बेल्ट के अंदर में हमें देखने को मिला, जहां पर वो एक बीमारी से जूझ रहे हैं, जिसको हम बोलेंगे क्या, कौन कौन सी बीमारी, जैसे अगर आप यहाँ पर देखने की कोशिश करें, यहाँ पर आप कोशिश करें जैसे थैलीसीमिया हो गया, ठीक है, एनीमिया हो गया, इन सब प्रकार की अगर बीमारी देखने को मिली है जहाँ पर आयरन वो ज़्यादा होने से उनको क्या होता है, नुकसान भी होता है। ठीक है, तो हमें इन चीज़ों को एक बैलेंस बनाकर चलना पड़ेगा। नो डाउट ये जो आपका राइस फोर्टिफिकेशन है ये एक लैंडमार्क चेंज ला सकता है, लेकिन इसको प्रिकॉशनरी वे में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको आने तरफ में चलना पड़ेगा। ठीक है, क्लियर है? तो ये सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर में डिस्कस की गई हैं। झारखंड ट्राइब जो है क्या नाम है, थैलीसीमिया और सिकल सेल एनीमिया से जूझ रहे हैं, सिकल सेल एनीमिया। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है? किसी को कोई डाउट? क्लियर? किसी को कोई डाउट इससे रिलेटेड या आर्टिकल जो हमने पढ़ा, किसी को कोई डाउट है? मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि न्यूट्रिशन बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारे देश के अंदर में क्या क्या है। अच्छा, अब ये भी चीज़ हमने देख ली, वेस्टिंग एक बहुत बड़ी समस्या है। वेस्टिंग क्या है? एज के रिस्पेक्ट में हाइट नहीं, एज के रिस्पेक्ट में वजन, वजन, ठीक है, ठीक है, वेस्टिंग यानी कि आपने क्या किया, आ, नहीं एक सेकेंड, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। तीन टर्म हम करते हैं। स्टंटिंग, स्टंटिंग ये होता है कि किसी की हाइट कम रह जाए उसकी एज के रिस्पेक्ट में। वेस्टिंग यानी कि जो खाया पिया वो वेस्ट हो गया, यानी कि किसी की, किसी का वेट कम रह जाए उसके हाइट के रिस्पेक्ट में। अंडर वेट होना यानी कि पांच साल की उम्र से कम जिसकी ए वजन कितना होना चाहिए था वो उससे कम रह रहा है, तो अंडर वेट होना हो गया। ये क्या है, एक प्रकार के इसी सब चीज़ों को क्या किया जाता है, डाटा को कैलकुलेट किया जाता है। साथ में एनीमिया, एनीमिया के जो केसेस हैं उनको भी कम करना, ये भी बहुत बड़ा क्या है, एक इशू है। तो ये सारी की सारी चीज़ें क्या कर सकते हैं हम, सॉल्व कर सकते हैं अगर राइस फोर्टिफिकेशन एक अगर तरीके से हम आगे लेकर चले। साथ में अगर हम मिड डे मील, ब्रेकफास्ट वाली स्कीम, इवन गुजरात की स्कीम भी उन्होंने डिस्कस करी है जिसके अंदर में नून दोपहर का खाने की बात करी है, ये सब चीज़ें अल्टीमेटली किसको एम कर रही हैं, हमारे न्यूट्रिशन को इंक्रीज करने की बात कर रहे हैं। ठीक है, और न्यूट्रिशन जो है वो बहुत ज़्यादा क्या करता है, इंक्रीज करता है। ठीक है, क्या किया जा सकता है, इंक्रीज करता है किस चीज़ को, आपकी डेवलपमेंट को, आपकी ग्रोथ को, आपके ब्रेन की ग्रोथ को। अब अगर ब्रेन की ग्रोथ होगी तो आपकी जो स्किल्स हैं उनको क्या करेगा, इन्हांस करेगा। अब स्किल्स को इन्हांस करेगा तो आप बेटर चांसेस हैं कि जो एम्प्लॉयमेंट के जो चांसेस हैं आपके लिए वो ज़्यादा रहेंगे, और अल्टीमेटली ये इकोनॉमी को भी बेनिफिट करेगा, हेल्थ फैसिलिटीज़ को भी क्या करेगा, बेनिफिट करेगा। तो इसलिए न्यूट्रिशन क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है देश के अंदर में। ठीक है, क्लियर है? किसी को कोई डाउट?
किसी को कोई डाउट? ठीक है, तो ये सारे के सारी चीज़ें, इसलिए न्यूट्रिशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे देश के अंदर में, इसलिए माल न्यूट्रिशन की परेशानी को सबसे ज़्यादा देखा जा रहा है। ठीक है, तो आप ये देखें फाओ की रिपोर्ट क्या कहती है, फूड सिक्योरिटी रिपोर्ट, प्लीज़ याद रखिएगा, फूड सिक्योरिटी रिपोर्ट किसके द्वारा, फाओ के द्वारा निकाला गया, जिसके अंदर में ये आती है कि 101 रैंक है भारत की 116 कंट्रीज में से। आप ये देखिए कि हर चीज़ के अंदर में हम अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, बट लेकिन जैसे हंगर, न्यूट्रिशन, फूड सिक्योरिटी की बात आती है, वहां पर क्या होती है, परेशानी हो जाती है। क्या है, India ranks 101 out of 116। Recently जो रिपोर्ट आई हंगर रिपोर्ट, उसके अंदर बताओ कि भारत की क्या रैंकिंग है, बहुत ज़्यादा हंगामा मचा था। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीज़ें क्या हैं, इसको देखिए। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 को देखा जाए, उसके अंदर में भी हमारी क्या है रैंकिंग बहुत ज़्यादा ख़राब है। ठीक है, 15.3% लोग पॉपुलेशन जो है हमारी वो क्या है, स्टंटेड चिल्ड्रन है, वेस्टेड चिल्ड्रन है। इवन हमारा दोस्तों जो है ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट को देखा जाए उसके अंदर में भी हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ से हमें समझ में आता है कि हाँ न्यूट्रिशन की समस्या तो है। ठीक है, तो ये प्रोजेक्ट हमने चलाए थे वही गढ़चिरौली के अंदर में, जहाँ पर क्या किया, राइस को फोर्टिफाई किया, लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिला। ठीक है, क्लियर है। एनीमिया मैंने ऑलरेडी बताया, ऐसी कंडीशन जहां पर आप लैक करते हैं हेल्दी रेड ब्लड सेल्स को जो आपके एडुकेट ऑक्सीजन को कैरी कर सके। ठीक है, ठीक है, क्लियर है। मीडिया में तो <laughs> चले, तो मेन यहाँ से क्या है, अब यहाँ से देखिए हर समय परेशानी तो हमने देख ली, सॉल्यूशन क्या हो सकता है, सॉल्यूशन क्या हो सकता है, बात करेंगे सॉल्यूशन एंड वे फॉरवर्ड की, slash way forward. No doubt हमने आइडेंटिफाई कर लिया किस चीज़ को, माल न्यूट्रिशन एक बहुत बड़ी समस्या है। ठीक है, बिल्कुल सही बात है। इसके अंदर में आपको गवर्नमेंट को न्यूट्रिशन पहुंचाने के लिए जो ऑलरेडी स्टैब्लिश्ड हम स्कीम चला रहे हैं बहुत बढ़िया है, लेकिन इसको और ज़्यादा इन्हांस करने की ज़रूरत है, यानी कि फंड को इंक्रीज करने की ज़रूरत है, टारगेट को इंक्रीज करने की ज़रूरत है, और पिन पॉइंट टारगेट को अचीव करने की क्या है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, पहली बात। दूसरी चीज़ अवेयरनेस। अवेयरनेस हर जगह लिख कर आओगे, चाहे कहीं पर पूछा जाए या ना पूछा जाए। अब आप ऐसे कई सारे लोग पूछेंगे अवेयरनेस कैसे, तो ये कई बार रिसर्च एनालिसिस में देखा गया जहां पर महिलाएं, माँ, विमेन, मदर ज़्यादा अवेयर हैं न्यूट्रिशन वैल्यूज़ को लेकर, तो वो इंश्योर करती हैं कि उनका जो बच्चा है उसको सफिशिएंट अमाउंट में क्या रहे, न्यूट्रिशन मिले। तो ये भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है अवेयरनेस। ठीक है, तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, स्कीम के अलावा क्या हम जैसे फोर्टिफाइड राइस की बात करी, तो ऐसे ही और किसी चीज़ के अंदर में और किसी न्यूट्रिशन के अंदर में हम मतलब क्या नाम है, और किसी प्रोडक्ट के अंदर में राइस के अलावा फोर्टिफिकेशन कर सकते हैं क्या, जहां पर हमें ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। ठीक है, तीसरी चीज़। चौथी एक और चीज़, क्या कोई फाइनेंशियल बेनिफिट या फिर दोस्त कूपन, जो ऑलरेडी हमने डिस्कस किया, कूपन टाइप में कोई चीज़ दे सकते हैं कि वो डायरेक्ट एक्सेस करें, वो कूपन सिर्फ और सिर्फ वहीं पर ही क्या होगा, रिडीमेबल होगा, उसी एक जगह पर रिडीमेबल होगा जहां पर वो जाएं, वहां से वो फूड ग्रेन्स के या फिर मान के चलिए जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के या फिर कोई पैकेट टाइप में बने हैं, शैशे टाइप में बने हैं किसी चीज़ के न्यूट्रिशंस के, वो वहाँ से क्या कर सकते हैं, गेन कर सकते हैं। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ें हैं। और भी क्या कर सकते हैं यहाँ पर आप, जैसे जो आप लोगों को ये भी अवेयर कर सकते हैं उनकी प्लेट को डाइवर्सिफाई करने के लिए, प्लेट को डाइवर्सिफाई करने के लिए। अब यहाँ पर एक और बड़ी मज़ेदार चीज़ है, प्लेट तो जब डाइवर्सिफाई होगी ना, जब आपका एग्रीकल्चर डाइवर्सिफाई होगा, और एग्रीकल्चर अभी आपको पता है ज़्यादातर जगह पर क्या हो रहा है, मोनोक्रॉपिंग, तो इसके अंदर में भी आपको क्या करना होगा, मल्टीफोल्ड वे में काम करना पड़ेगा, तभी आप food security and malnutrition की प्रॉब्लम को क्या कर सकते हो, कर, टैकल कर सकते हो। ठीक है, दाल, मिलेट्स जैसा कि एग्जांपल दिया, वो भी कर सकते हो आप सभी के सभी। ठीक है, क्लियर है। आप क्या कर सकते हो, जैसे अर्ली आप एक और चीज़ इंश्योर कर सकते हो, बच्चे आपके स्कूल में आ ही रहे हैं, है ना, हर बच्चे कोशिश तो आप कर रहे हो बच्चे स्कूल में आ रहे हैं, तो आप अर्ली एज के अंदर में ही ज़ीरो से लेकर पाँच साल या फिर कह रहे हैं पाँच क्लास तक आप क्या कर सकते हैं, अर्ली चेकअप भी कर सकते हैं न्यूट्रिशन के लिए, और वहीं पर ही आप क्या कर सकते हैं, वहाँ पर सारी चीज़ें उनको न्यूट्रिशन के पैकेट्स या न्यूट्रिशन की वैल्यूज़ वहाँ पर सारी चीज़ें दे सकते हैं। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज़ कराई जा सकती है। ठीक है, ये प्लीज़ याद रखिएगा कि अर्ली एज के अंदर में ही अगर आप बच्चों की रेगुलर टेस्टिंग करें, सारी चीज़ें करें, उनको भी अवेयर करें और वहाँ पर वो चीज़ें प्रोवाइड कराएं, तो ये भी क्या करेगा, हेल्पफुल रहेगा। तो आंसर तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन अभी के लिए सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट आर्टिकल दोस्तों, गवर्नमेंट और जुडिशरी, जो पढ़ा हुआ टॉपिक है, दोनों के दोनों शांति का दान नहीं दे रहे हैं अभी इस समय पर, है ना। क्या चल क्या रहा है भाई, कॉलेजियम आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला। इस बार क्वेश्चन याद करके रखिएगा, ठीक है, कि आएगा कॉलेजियम, आएगा ही आएगा। लेकिन सोना, हमने बात करी ऑल, आंगनवाड़ी में बहुत लिमिटेड अभी बच्चे जा रहे हैं। हम क्या कर सकते हैं उसको, अभी आजकल जैसे प्ले स्कूल का माहौल चल गया है, ये सारी चीज़ें, तो गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स तो हर स्कूल में जा सकते हैं, क्योंकि बच्चा हर जगह जहाँ पे भी पढ़ रहा है वो बच्चा बच्चा है, ठीक है, वो भी किया जा सकता है, ठीक है, ठीक है। आप स्कूल जैसे आप एक और चीज़ कर सकते हो, जब डिलीवरी होती है प्रेगनेंसी के बाद में, वहीं पर ही मैपिंग कर सकते हो बच्चे की, वहाँ से फिर आप आगे की तरफ जा सकते हो, ठीक है। तो भैया ये लड़ाई झगड़ा चलता रहेगा, प्रेम मोहब्बत है, और जहाँ प्यार बहुत ज़्यादा होता है वहीं तो लड़ाई झगड़े होते हैं ना, ना यहाँ पर ये सारी की सारी चीज़ें हैं, चल रहा है। तो judiciary versus executive, Kiren Rijiju ji जो हमारे लॉ मिनिस्टर हैं, वो लगातार जो कोलेजियम सिस्टम है उसके ऊपर में आरोप प्रत्यारोप चल रहा है, कोलेजियम सिस्टम के ऊपर में आरोप लगा रहे हैं। और जो जुडिशरी है उसके भी परेशानियां हैं, वो ये कह रहे हैं कि जो हम नाम अपॉइंट कर रहे हैं, हम जो नेम रिकमेंड कर रहे हैं, आप उस पर डिसीजन क्यों नहीं ले रहे हो।
डिसीजन क्यों नहीं ले रहे हो। तो इन दोनों के बीच इतना प्यार बढ़ चुका है कि अब भाई साहब इसके सॉल्यूशन की तरफ आगे बढ़ना चाहिए, वरना ये आने वाले समय पे और ज़्यादा वर्स्ट सीन, वर्स्ट सिचुएशन ले लेगा। ये क्या हो रहा है मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। सरकार ये चाहती थी, ऑलरेडी हमने पढ़ा हुआ है, देखो सरकार ये चाहती थी कि जो जजेस के अपॉइंटमेंट का जो प्रोसेस है जिसके अंदर में कोलेजियम क्या है इन्वॉल्व है, उसको क्या किया जाए, अमेंड कर दिया जाए। इसके लिए बेचारे भैया वो नाइन्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लाए भी इतनी मेहनत करके, एनजेएसी बनाया भी इतनी मेहनत करके, पार्लियामेंट में पास कराया भी इतनी मेहनत करके, और उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट कहते हैं कि ना जी ये हमसे ना हो पाएगा, ये हमें मज़ा नहीं आया, और इसलिए उन्होंने अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया। अब उसके कारण में क्या है, वो सुप्रीम कोर्ट ये आरोप लगा रही है कि ये वाली जो बात थी ये ईगो पे उनके हर्ट कर गई है, वो क्या है उनके दिल पर लग गई है, और इस कारण से सरकार क्या कर रही है, अब हम कोई भी नेम अगर रिकमेंड कर रहे हैं तो उसके ऊपर में डिसीजन नहीं ले रही है, और अल्टीमेटली वो बेचारा मेरे जैसा बंदा होगा वो कहेगा यार ये डिसीजन नहीं ले रहे हैं, इससे बढ़िया मैं अपना कंसेंट ही वापस ले तो अपना काम धाम शुरू करता हूँ खामा खा, क्यों और इससे ज़्यादा बेइज्जती करवाएं। एक तो ये हो रहा है, तो एक वो ही है परेशानी। और सरकार कह रही है कि ये जो हो रहा है ये आपके कारण हो रहा है, किसके कारण, मिलॉर्ड, ये आपके कारण हो रहा है। क्यों? क्योंकि आप अपने कॉलेजियम के अंदर में सुधार नहीं कर रहे हो, आपका कॉलेजियम जो सिस्टम है वो ट्रांसपेरेंट नहीं है, ओपेक है, बायस्ड है, ये सारी की सारी चीज़ें हैं। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, क्लियर है। तो अब यहाँ पर समझने की कोशिश करिएगा, कल ही पढ़ाया था हमने कि कौन कौन रहेगा, आप एक बार देख लेंगे। अब है नहीं रहेंगे का क्या मतलब है, अब तो है ही नहीं जसोदा, एनजेसी है ही नहीं। रहते अगर ये रहता तो उसके अंदर में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, दो सुप्रीम कोर्ट के जज, उसके बाद में लॉ मिनिस्टर, और साथ में उसके बाद में क्या होते हैं दो एमिनेंट पर्सन रहते, लेकिन अभी रहेंगे ही नहीं। ठीक है, ठीक है, क्लियर है। तो प्लीज याद रखिएगा सॉल्यूशन क्या है। तो सॉल्यूशन क्या है, देखिए दोनों के दोनों institution, both institution are very important for India, very important, क्योंकि इन दोनों की टसल के कारण में, इन दोनों के काम ना करने के कारण में अल्टीमेट नुकसान किसको हो रहा है, कॉमन सिटीजन को होगा। ठीक है, तो इसलिए क्या है, दोनों फोल्ड पर आपको काम करना पड़ेगा। एक फोल्ड पर आपको काम ये करना पड़ेगा, गवर्नमेंट के फोल्ड पर काम ये करना पड़ेगा एज अर्ली एज पॉसिबल, जो आपको रिकमेंडेशन दी गई है उन पर आप डिसीजन लीजिए। अगर आपको नाम पसंद नहीं है तो मना कर दीजिए, पसंद है तो डिसीजन लीजिए। मैं फिर कह रहा हूं, आप डिसीजन तो लीजिए। सर सुप्रीम कोर्ट तो यही कह रही है, ये नहीं कह रही कि हमने जो नाम भेजा उसको अप्रूव करिए, आप एटलीस्ट क्या करिए, डिसीजन लीजिए। ठीक है, दूसरा यहां पर याद रखिएगा, और दूसरी तरफ में ये देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट से क्या उम्मीद की जा सकती है? सुप्रीम कोर्ट से कहा जाए कि भाई साहब जो सही में परेशानियां हैं कॉलेजियम के अंदर में, उसको एक खुले दिल से एक्सेप्ट करिए और उसके बाद में उनको रिफॉर्म करने के लिए अगर कोई सुधार करने की आवश्यकता है तो क्या उनके लिए हम कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के अंदर में भी हमें आना पड़ेगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली वो यही कहने की कोशिश कर रहे हैं, देखिए परेशानी बताई पहले आर्टिकल में, इधर परेशानी बताई कि दो परेशानियां हैं, इधर सरकार के साथ में सुप्रीम कोर्ट की परेशानी है, सुप्रीम कोर्ट के साथ सरकार की परेशानी, और इसकी परेशानी कॉमन सिटीजन के लिए है, ठीक है। और इसलिए क्या करना पड़ेगा, इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, हर एक दूसरे को एक दूसरे के साथ में कन्विंस करना पड़ेगा, ठीक है। और आने वाले समय में चीज़ें एक साथ काम करना पड़ेगा, दोनों को एग्री करना पड़ेगा, दोनों के एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हुए आगे बढ़ना पड़ेगा, ठीक, क्लियर है? किसी को कोई डाउट? किसी को कोई डाउट? तो ये परेशानी है, चल रहा है मामला, देखते क्या होगा। पढ़ा हुआ टॉपिक है, ठीक है, क्लियर है कि किरण रिजिजू जी लगातार रोज कॉलेजियम सिस्टम को टारगेट कर रहे हैं, रोज कुछ ना कुछ कमेंट कर रहे हैं। उधर से अब क्या है, सरकार में भी चल रहा है मामला, प्लस में इधर सुप्रीम कोर्ट भी लगातार कुछ ना कुछ कमेंट कर ही रही है। तो ये अल्टीमेटली सॉल्यूशन ये क्या नाम है, फ़ायदा नहीं पहुंचाएगा, ठीक है, ठीक है। हाँ, जब अगर यही तो गेम चल रही है, यही तो बड़ी मज़ेदार गेम है। गेम क्या है ये समझने की कोशिश करिए। सरकार आपको पता है कि क्यों एक्सेप्ट नहीं कर रही है ना रिजेक्ट कर रही है, क्यों? क्योंकि मान के चलिए अगर कोई नेम दे दिया गया, अगर आपने येस कर दिया तब तो वो जज बनी गए, अगर आपने नो कर दिया और दोबारा से कॉलेजियम बैठी और उसने दोबारा से कहा कि नहीं सेम नेम हमें दोबारा चाहिए, तो आपको येस करना ही पड़ेगा, मैंडेटरी है। तो इसलिए कह रहे हैं कि भाई साहब नो करें ही क्यों, हम बैठे रह रहे हैं, क्या दिक्कत है, ठीक है। चले चले नेक्स्ट आर्टिकल है आपका टूवर्ड्स आ रोबस्ट। अब देखिए एक पीआईएल डाली गई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर में कि भाई साहब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर में चेंजेस करने चाहिए, उसको इंडिपेंडेंट बनाना चाहिए। तो इस समय पर दो परेशानियां चल रही हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर में। एक परेशानी है number one, CEC election commissioner के अपॉइंटमेंट से रिलेटेड। दरअसल हमारा जो आर्टिकल है, आर्टिकल कौन सा, 324, उसके अंदर में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात की गई है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन अपॉइंट होंगे, इलेक्शन कमिश्नर कौन अपॉइंट होंगे, उनकी क्वालिफिकेशंस मेंशन्ड नहीं है।
कौन सिलेक्ट होंगे नहीं मेंशन है। क्या प्रोसेस होगा सिलेक्शन का नहीं मेंशन है। सिर्फ ये मेंशन है कि उनको अपॉइंट कौन करेंगे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करेंगे। तो एक परेशानी ये चल रही है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर या फिर जो इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट किया जा रहा है, उनको सिलेक्ट किया जा रहा है, उसके अंदर में एक कमेटी बनानी चाहिए। क्या बनानी चाहिए? कमेटी बनानी चाहिए। एक सर्च कमेटी बनानी चाहिए जिसके अंदर में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो, लोकसभा के अंदर में जो अपोजिशन के स्पीकर हों वो हों, ठीक है, और साथ में प्राइम मिनिस्टर हों। ये मिलके क्या करें, chief election commissioner and election commissioner को क्या करें, चूज करें और उनको अपॉइंट किया जाए प्रेसिडेंट के द्वारा। ये इसलिए कि जो लेजिटिमेट एंड जो क्या करते हैं, जो डिजर्व करते हैं उनको क्या किया जाए, सिलेक्ट किया जाए। ऐसे लोगों को ना सिलेक्ट करें, क्योंकि अगर सरकार के हाथ में रहेगा, कोई क्वालिफिकेशन मेंशन नहीं है, तो सरकार क्या करेगी, कोई सरकारी मुलाजिम है, आज तक वो सरकार के लिए बढ़िया काम कर रहे हैं, उनसे कहें जैसे अभी हुआ था वीआरएस ले लो, अगले दिन उनको इलेक्शन कमिश्नर बना दिया जाए। तो ये चीज़ें ना हो, यानी कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी इंडिपेंडेंट वे में काम कर सके। क्विड प्रो क्यों ना हो, क्विड प्रो क्यों क्या होता है, आपने मुझे ये किया तो जब मैं अपनी जगह पर आऊँगा तो मैं आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा पहुंचाऊंगा। फॉर एग्जांपल, अगर आपने मेरे को अभी chief justice, chief election commissioner या फिर माने इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त किया है, ठीक है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, इससे क्या होगा कि मैं जब अगर इंडिपेंडेंट नहीं हूँ, मैं अलाइंड हूँ, तो मैं क्या करूँगा, आपको भी हेल्प करूँगा, ठीक है, क्लियर। तो प्लीज़ याद रखिएगा, इसलिए उन्होंने कहा कि एक पैनल होना चाहिए सिलेक्ट करने के लिए। एक तो ये मैटर चल रहा है, और ऐसा नहीं है कि इन्होंने ही बोला है, दिनेश गोस्वामी कमेटी, वेंकटचलैया कमेटी, जितनी कमेटी है, लॉ कमीशन की रिपोर्ट है, उन्होंने भी कहा है कि इनको अपॉइंट करने के लिए क्या करना चाहिए, अपने को एक कमेटी बनानी चाहिए, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर। और दूसरी तरफ में देखा जाए, दूसरा इशू है सिक्योरिटी। सिक्योरिटी वो वाले सिक्योरिटी नहीं, सिक्योरिटी गार्ड वाली या सिक्योरिटी वैसे वाली नहीं, टेन्योर की सिक्योरिटी। जहां पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को तो सिक्योरिटी ये है कि भाई उनको रिमूव करते समय पर क्या किया जाएगा, जैसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को रिमूव किया जाता है वैसे ही रिमूव किया जाएगा, लेकिन इलेक्शन कमिश्नर के पास में ये सिक्योरिटी नहीं है। इलेक्शन कमिश्नर्स को रिमूव करने के लिए बस क्या है, सीईसीए कहते हैं यार ये वाला बढ़िया काम नहीं कर रहा आजकल अपने हिसाब से जो हम चाहते थे, इसको क्या करो रिमूव कर दो तो ये हो जाएगा। तो क्या हम सिक्योरिटी, टेन्योर की सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकते हैं क्या? तो ये सारी दोनों केसेस, ये दो फोल्ड में केसेस चल रहे हैं इस समय पर। क्या है, दो केसेस इस समय पर चल रहे हैं। वही चीज ये कह रहे हैं कि क्या है, एक मैटर ऑफ अपॉइंटमेंट है और दूसरा प्रोवाइडिंग सिक्योरिटी है, ठीक है। ये इस समय पर मैटर चल रहा है। ये पूर्व आपके क्या नाम है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं नवीन चावला जी, ठीक है। तो अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं सारी की सारी चीज़ें, उस समय क्या हुआ, कैसे हुआ, 2005 से लेके 2010 तक, ठीक है। इलेक्शन कमिश्नर रहे चार साल के लिए, फिर उसके बाद में चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे पंद्रह महीने के लिए, 2009 का जनरल इलेक्शन इन्हीं के अंदर में हुआ था, ठीक है।
क्लियर है? ठीक है, तो ये क्या कह रहे हैं, दिनेश गोस्वामी कमेटी 1990 के अंदर में उन्होंने सजेस्ट किया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट करने के लिए क्या होना चाहिए, प्रेसिडेंट होने चाहिए, एग्जीक्यूटिव, किसके साथ कंसल्ट करना चाहिए उनको, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ में, लीडर ऑफ ऑपोजिशन के साथ में, ठीक है, और साथ में क्या है, इस कंसल्टेशन के बाद में क्या होना चाहिए, सीईसी अपॉइंट होने चाहिए। यानी कि यहां से देखिए ट्रांसपेरेंट बनाने की कोशिश की जा रही है उनके अपॉइंटमेंट पैनल को, उनके अपॉइंटमेंट तरीके को, ठीक है, क्लियर। दूसरा क्या है, national commission to review the working of constitution, यानी कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था उसके वर्किंग को चेक करने के लिए एक नेशनल कमीशन बना था, किसके अंडर में, जस्टिस एम एन वेंकटचलैया जी। उन्होंने भी बोला कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर एंड जो अदर इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनको किसी पैनल के, किसी कमेटी के, किसी बॉडी के रिकमेंडेशन पर होना चाहिए। तो बॉडी के अंदर में कौन कौन हो, प्राइम मिनिस्टर हो, लीडर ऑफ ऑपोजिशन हो, राज्यसभा के लीडर ऑफ ऑपोजिशन हो, स्पीकर हो, डेप्यूटी चेयरपर्सन हो। तो ये करके उन्होंने भी बोला कि ऐसा एक कमेटी बना। जब एनएचआरसी की हम बात करते हैं उसके अंदर में कमेटी है, हम सीवीसी की बात करते हैं उसके अंदर में कमेटी है, तो आपके चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए या इलेक्शन कमिश्नर के लिए चीट क्या नाम है, कमेटी नहीं हो सकती। इवन दोस्तों दो सौ पचपनवीं टू फिफ्टी फिफ्थ रिपोर्ट थी जो लॉ कमीशन की थी, किसके द्वारा, जस्टिस एपी शाह के द्वारा दी गई। उसके अंदर में भी उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमिश्नर्स को क्या है, इस तरीके से अपॉइंट करना चाहिए जहां पर एक कमेटी हो। प्लीज याद रखिएगा ये सारे के सारे नाम जो आपके साथ में डिस्कस कर रहा हूं, Dinesh Goswami committee direct question पूछा जा चुका है, किससे रिलेटेड है, इलेक्शन कमीशन के अंदर में रिफॉर्म से, इलेक्टोरल रिफॉर्म आप बड़ा टर्म यूज करेंगे, ठीक है। तो ये सारे के सारे हैं। दूसरा क्या है, सिक्योरिटी, कि क्या इलेक्शन कमिश्नर्स को भी उस प्रकार की सिक्योरिटी मिल सकती है या नहीं मिल सकती। क्यों मिलनी चाहिए? भारत देश के अंदर में दोस्तों इलेक्शन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इलेक्शन सिर्फ होना, होने देना कोई एहसान नहीं है। इलेक्शन हो रहे हैं, कई सारी पार्टीज कहती है ना अरे इलेक्शन हो तो रहा है, एहसान नहीं है। इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो, ये इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बताता हूं पॉलिटिकल पार्टीज कैसे गेम करती हैं, बड़ी मजेदार चीज, मतलब आप इनसे ज्यादा चालाक, इनसे ज्यादा शातिर कोई नहीं हो सकता अपने इंटरेस्ट के मामले में। अगर जब इंटरेस्ट पब्लिक का आता है तब इनके कान बंद हो जाते हैं, लेकिन अपने इंटरेस्ट के लिए मामले में बताता हूं आपको मैं, ठीक है। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि दिक्कत क्या है। नहीं, टेन्योर तो दोनों का यही है, टेन्योर दोनों का दोस्त यही है, छह साल और 65 इयर्स। लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अगर हटाना है, ऐसा नहीं है कि टेन्योर उनको अपॉइंट करते उनको हटा नहीं सकते। अगर उनको हटाना है तो आप हटा कैसे सकते हो कि आपको जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज कैसे पार्लियामेंट में रेजोल्यूशन लाके हटाते हो, वैसे सीईसी को भी हटा सकते हो। लेकिन जो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनको हटाने के लिए नहीं कर सकते, ठीक है, क्लियर। अब मैं आपको समझाता हूं बड़े मजे।
आपको पता है इलेक्शन के अंदर में जो एक्सपेंडिचर होता है वो काउंट किया जाता है ना, काउंट किया जाता है। और एक और चीज कही गई कि इलेक्शन के अंदर में सरकारी पैसा खर्च नहीं होगा। क्या? सरकारी पैसा खर्च नहीं होगा, है ना। आपको जानकर हैरानी रहेगी, रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए। और आज के बाद में ना क्या करिए, क्या नाम है, ये चीज सोचना शुरू करिए। जब भी इलेक्शन का कोई कैंपेन देखो या कहीं पर भी कोई रैली देखो तो वहां पर आपको ये चीज समझ में आएगी कि अब मजेदार क्या चल रहा है। मान के चलो कोई सीएम है, कोई पीएम है, वो सीएम एंड पीएम होने की कैपेसिटी में कहीं पर जाकर प्रचार नहीं कर सकते, क्योंकि सीएम एंड पीएम के ट्रैवल का खर्चा कौन उठा रहा है? सरकार उठा रही है, सरकार उठा रही है, है ना, बिल्कुल सही बात है। और इलेक्शन के अंदर में जो खर्चा होता है उसका लेखा जोखा होता है, लिखत पढ़त होती है। अब सीएम एंड पीएम का खर्चा भी बहुत ज्यादा होता है, तो पता मजे की बात क्या करते हैं सीएम साहब, पीएम साहब, एमपी साहब, ये सारे के सारे, या मिनिस्ट्री वगैरह सारे के सारे, ये क्या करते हैं, जैसे मान के चलो ये डिस्ट्रिक्ट है, यहां पर इलेक्शन है, तो पहली बात तो क्या करेंगे, इसे ये नहीं कहेंगे कि इलेक्शन कैंपेन है, क्या इलेक्शन कैंपेन है, हम प्रचार करने जा रहे हैं, नहीं। हर इलेक्शन से पहले हर स्टेट के अंदर में चले जाओ, ये होगा ही होगा कि सीएम साहब इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर में किसी उसका उद्घाटन करने के लिए आए हैं, क्योंकि उद्घाटन करना गवर्नमेंट का काम हो गया, गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट हो गया, तो उसका पैसा काउंट नहीं होगा एक्सपेंडिचर के अंदर में, वो भी हो गया, ठीक है, वो भी हो गया, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, इसके लिए एक एक्ट लाया गया था, वो भी अभी पढ़ाऊंगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर में, जिसके तहत में क्या दिया जाता है, फिर ये टेन्योर दिया गया है। कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, ये चीज याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है। दूसरा, पीएम साहब के लिए भी ऐसा होता है, जिस स्टेट में इलेक्शन होते हैं वहां पर क्या करते हैं, स्टेट के अंदर में सड़क का उद्घाटन, क्या नाम है, इस प्रोजेक्ट का उद्घाटन, ये सारे उद्घाटन, ये सब चीजें करी जाती हैं, ठीक है। तो यहां पर ये क्या किया जा रहा है, ये इंश्योर किया जा रहा है खर्चे से ही बचा जाए और प्रचार भी हो जाए, क्या हो जाए, प्रचार भी हो जाए। तो ये क्या है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन की कैटेगरी में आएगा। फ्री एंड फेयर का इलेक्शन का मतलब क्या कि अगर इलेक्शन हो रहा है तो वहां पर सभी के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी हो चुने जाने की। लेकिन कई बार जो पीछे पैसा होता है वो क्या करता है, पूरा का पूरा डायनामिक चेंज कर देता है। इसीलिए आपको पता होगा बहुत ज़्यादा लोग क्या कर रहे हैं, एक सजेशन दे रहे हैं कि इलेक्शन कैंपेन जो होना चाहिए, इलेक्शन जो लड़ा जाना चाहिए, वो स्टेट स्पॉन्सर्ड होना चाहिए, या फिर कोई पैसा, बिल्कुल लिमिटेड पैसा डिसाइड कर दिया जाए, स्टेट के द्वारा स्पॉन्सर्ड होना चाहिए, यानी कि इतना पैसा लगेगा, इतना इतना ही पैसा खर्चा किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन ये सारी की सारी चीज़ें हो रही हैं, इसलिए फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होता। दूसरा, टाइमिंग ऑफ इलेक्टोरल डेट्स, फेवर करना इलेक्ट इलेक्शन मेंबर्स के द्वारा क्या नाम है किसी पर्टिकुलर पार्टी के किसी एमपी एमएलए को फेवर करना, ये सब चीज़ें क्या है, क्वेश्चन उठाते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की इंटीग्रिटी के ऊपर में। और ये चीज़ बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि देश के अंदर में डेमोक्रेसी क्या है, बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा है, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना ये डेमोक्रेसी का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। ठीक है, क्लियर? ठीक है, तो ये प्लीज़ याद रखिएगा। इसलिए कहा जाता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को फ्री एंड फेयर रहना चाहिए, ठीक है, और इंडिपेंडेंट रहना चाहिए। डिसीजन लेते समय उनको ये नहीं देखना चाहिए सामने वाला प्राइम मिनिस्टर है, सामने वाला क्या नाम है, क्या नाम है, सीएम है, एमपी है, एमएलए है, उनको ये देखना चाहिए कि ये गलत है तो ये गलत है। लेकिन ये कहाँ होता है देश के अंदर, ठीक, ये चीज़ नहीं हो पाती है। तो प्लीज़ याद रखिएगा, बैकग्राउंड अगर देखें, इलेक्शन कमिश्नर क्या है और जो इलेक्शन कमीशन है वो किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा किए जाते हैं। इनके जो छः साल और मैंने पैंसठ साल का बताया वो किसके तहत में है, election commission conditions of service election commissioners and transaction of business act 1991, इसके अंदर प्रिस्क्राइब किया गया है। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, <clears throat> क्लियर है। चलें आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक को। ठीक है, जी ट्वेंटी के अंदर में ये पढ़ लेना, मुझे नहीं लगता इसे पढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंटशिप हमारे पास आ गई है और जी ट्वेंटी अब हम ऑर्गेनाइज करेंगे। हंड्रेड से ज़्यादा हेरिटेज साइट्स हमने आइडेंटिफाई करी हैं, वहाँ पर कार्यक्रम होंगे। अब अगला एक साल जी ट्वेंटी के तहत में ये कोशिश की जाए, क्योंकि बहुत सारे कार्यक्रम रहने वाले हैं, तो एक तरीके का माहौल रहेगा, एक तरीके की पूरी की पूरी कोशिश की जाएगी कि विश्व के अंदर में भारत की जो धाक है, भारत की जो का, क्या बोलते हैं उसे, जो पकड़ है, भारत का जो प्रेजेंस है, वो विश्व के सामने क्या किया जाए, रखा जाए। ठीक है, क्या किया जाए, रखा जाए। ठीक है, तो ये है। तो मोदी जी कह रहे हैं कि हमारा जो जी ट्वेंटी का एजेंडा होगा वो इंक्लूसिव होगा, एम्बिशियस होगा, एक्शन ओरिएंटेड होगा। ठीक है, हम बहुत ज़्यादा फोकस करने वाले हैं कि जी ट्वेंटी के अंदर में वर्ल्ड से रिलेटेड, ह्यूमैनिटी से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं वो सामने आए, क्लाइमेट से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं वो सामने आए। इसीलिए हमने क्या किया, पंच तत्व की हम बात करते हैं, earth, water, fire, air, space. इसीलिए हमने क्या किया है, इस बार की जो थीम रखी है one earth one family one future, ये रखा है। लेकिन जी ट्वेंटी जो आने वाला होने वाला है, ठीक है, जी ट्वेंटी जो आने वाला होने वाला है वो इतना ईजी नहीं होने वाला, क्योंकि आपको पता है प्रेजेंट टाइम में जो जो डायनामिक्स चल रहे हैं वो अलग चल रहे हैं। क्यों? जी ट्वेंटी इस समय पर दोस्तों विश्व जो है बटा हुआ नजर आता है रशिया और यूक्रेन वॉर के कारण में। एक तरफ जब देखा जाए, क्योंकि रशिया के साथ भारत के संबंध अच्छे हैं, इंडिया के साथ संबंध अच्छे हैं, ठीक है, तो भारत तो ये बिल्कुल नहीं चाहेगा ना कि कोई डायरेक्ट स्टेटमेंट दिया जाए रशिया को। लेकिन जो जी ट्वेंटी कंट्रीज के अंदर है, जो यूरोपियन कंट्री और जो यूएस के अलायंस है, वो बहुत ज्यादा फोकस्ड हैं कि कैसे अकाउंटेबल बनाया जाए किसको, रशिया को। जी ट्वेंटी, जी सेवन के अंदर में जो भी समस्याएं चल रही है उसके लिए अकाउंटेबल बनाया जाए किसको, रशिया को। तो वेस्ट अपनी तरीके से कोशिश कर रहा है सारी चीजों को अपने हिसाब से, और दूसरी तरफ में रशिया अपने तरीके से चलता है अपने हिसाब से, और इन दोनों के बीच एक बैलेंस बना पाना यह बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, चाइना, उसकी प्रेजेंस के अंदर में जब हम बात करते हैं ग्लोबल साउथ के अंदर में लीडरशिप, तो चाइना के मुकाबले में अपनी लीडरशिप को स्टैब्लिश करना यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ग्लोबल जो साउथ है, जो न-, अ, साउथ सदर्न हेमिस्फीयर की जितनी कंट्रीज हैं उनकी कलेक्टिव वॉइस बनके सबकी वॉइस को सामने रखना यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्फ्लेशन, ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट में देखा जाए तो अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं जो आजकल चल रहा है कि हमने देखा विश्व के अंदर में कि सो कॉल्ड जो डेवलप कंट्री हैं, जैसी कोविड नाइन्टीन आया कैसे प्रोटेक्शनिज्म की तरफ भाग गए, दूसरे देशों की मदद नहीं कराए, तो इसके अंदर में ह्यूमैनिटी को कैसे आगे बढ़ाया जाए, ये सब चीज़ें जी ट्वेंटी के लिए आने वाले समय में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होने वाले। देखिए, आप अगर कभी फॉरेन पॉलिसी या इंडिया के सामने चैलेंजेस क्या हैं तो आप ये चार पांच पॉइंट लिख दीजिए। आप वहां पर ये लिख दीजिए कि कोविड नाइन्टीन के समय हमें देखा कि कैसे फॉरेन पॉलिसी क्या करती है, वीक हो जाती हैं, एक कंट्री दूसरे कंट्री के ऊपर ट्रस्ट नहीं करती है, दूसरे का सहायता नहीं करती है। तो इसलिए एक तो आपको आत्मनिर्भर होना पड़ेगा, फॉरेन पॉलिसी में भी आपको एग्रेसिवली आगे बढ़ना पड़ेगा, असर्टिवली आगे बढ़ना पड़ेगा और सबको साथ लेकर चलना पड़ेगा। ह्यूमैनिटी, या फिर आप ये भी कह सकते हैं साइंस फॉर ह्यूमैनिटी, ये भी एक कॉन्सेप्ट कह सकते हैं। ग्लो अगर देखें कैपिट, क्लाइमेट चेंज के अंदर में देखा जाए तो डेवलप्ड जो नेशन है वो डेवलपिंग नेशन के ऊपर में आरोप लगाते हैं, डेवलपिंग डेवलप नेशन के ऊपर में, तो वहां पर कैसे एक साथ लेकर आगे चला जाए, तो सारे के सारे चैलेंजेस हैं। ठीक है, क्लियर है? तो ये प्लीज मतलब इसे इससे ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस ये था जी ट्वेंटी का, तो मैंने आपके साथ में डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट आर्टिकल है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। पढ़े थे ना कि नहीं पढ़े थे सबके सब, याद है? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड क्या है? क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। क्या है? क्रिटिकली एंडेंजर्ड। और इनको बचाया जा सकता है या नहीं बचाया जा सकता? ठीक है, ठीक है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने सेंटर से रिस्पॉन्स मांगा है कि क्या ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को बचाने के लिए भी कुछ किया जा सकता है क्या? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को बचाने के लिए भी कुछ किया जा सकता है। जैसे ब-, सरकार ने एक प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया था, तो प्रोजेक्ट टाइगर ने कहा गया कि बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है, तो ऐसा ही कोई प्रोजेक्ट, कोई ऐसा प्रोग्राम चलाया जा सकता है क्या ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए? तस्वीर देखिए, वाह जी वाह, मजा आ गया भाई साहब, बहुत ही बढ़िया। क्यों? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड क्या है? एक पक्षी है जिसकी संख्या लगातार क्या हो रही है, कम हो रही है, और इसकी जो है, आ, क्या नाम है, जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड हो चुका है। क्या है? क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। एक और चीज़ याद रखिएगा कि वहां पर आपके पाकिस्तान के अंदर में चोलिस्तान नाम की जगह, बार बार उसको मैं बताता रहता हूँ, प्लीज रट डालना। पाकिस्तान के अंदर में चोलिस्तान नाम की जगह थी, पिछले साल क्या हुआ, वहां पर शिकार किया गया, मतलब अलग ही लेवल का उनका चल रहा है, मतलब अलग ही।
ठीक है। दूसरा फिर आपको पता है कि अभी रिसेंटली पिछले महीने आया था कि वहाँ पर पाकिस्तान के अंदर में एक दो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड देखे गए हैं, जो क्या है अलीज किया जा रहा है, अज्यूम किया जा रहा है कि भारत के राजस्थान से क्या है ट्रैवल करके वहाँ चले गए हैं। तो ये क्या है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड आपके एग्जाम में आएगा, तो प्लीज याद रखिएगा ये क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। और जैसे मान के चलिए टावर बने, जैसे बिजली के तार लगे, हंटिंग, ये सब चीज़ें इसके कारण में क्या हो गया, आ, क्या नाम है, इनकी संख्या कम होती गई और उसके कारण में कम होते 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 बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा इनको, सबसे पहली बात तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है, ये क्या है, स्टेट बर्ड है कहाँ की, राजस्थान की, और इंडिया की मोस्ट क्रिटिकली एंडेंजर्ड बर्ड है। ये कहाँ मिलती है आपको, फ्लैगशिप है ग्रासलैंड स्पीशीज के नाम से। एक और चीज़ याद रखिएगा, जैसे जैसे डेजर्ट लगातार इंक्रीज होता जाएगा, जहां जहां पर सेमी एरिड एरिया खत्म होता जाएगा, वहां पर इनकी संख्या और कम होती जाएगी। आपको कहाँ मिलते हैं, राजस्थान, गुजरात मिलते हैं, लेकिन कुछ पॉपुलेशन आपकी आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र में मिलती है। आपको अगर कह दें only in Rajasthan and Gujarat, तो आप कह देंगे नहीं, कुछ कुछ थोड़ी सी, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। और थ्रेट क्या है, थ्रेट ड्यू टू कॉलिजन, जिसके कारण मैंने आपको बताया ना पावर के जो टावर लगे हैं, ट्रांसमिशन लाइन, वो हो गया। हंटिंग पाकिस्तान में तो अभी भी हो रहा है, एग्जाम्पल दे दिया चोलिस्तान का। ये वैसे ये शायद एंशिएंट सिविलाइजेशन के अंदर में भी आप जब इसका जिक्र करते हो तो भी ये होता है, ठीक है। तो हैबिटेट लॉस हो रहा है, ठीक है, वाइड स्प्रेड स्प्रेड एग्रीकल्चर हो रहा है। अच्छा एक और चीज़, ग्रासलैंड, मैं एक बात बताता हूँ, हर चीज़ के देखिए रीज़न है। अब मान के चलिए आप खुद सोचिए, ग्रासलैंड में रहना इनको, अब ग्रासलैंड खत्म होते जाए, हर जगह खेती कर दो, बड़े बड़े पेड़ लगा दो, तो कहाँ रहेंगे? ये भी एक रीज़न होता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाँ, डेजर्ट में ग्रासलैंड सेमी एरिड एरिया में रहते हैं, semi arid area, desert, grassland, इन सब चीज़ों के अंदर है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। प्रोटेक्शन क्या है, आईयूसीएन स्टेटस इनको मिला हुआ है क्या, क्रिटिकली इंडेंजर्ड का, और सब जगह पे इनको प्रोटेक्ट किया जा रहा है, तो प्लीज़ याद रखिएगा, ठीक है, प्लीज़ याद रखिएगा ये, ठीक है। नेक्स्ट है आपका हीट वेव से रिलेटेड, क्या है, हीट वेव से रिलेटेड आर्टिकल है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई है, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये कहती है कि आने वाले समय भारत के अंदर में हीट वेव्स लगातार बढ़ने वाली है, पावर की डिमांड बढ़ने वाली है, बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। उसके कारण में गर्मी, क्योंकि पावर की डिमांड बढ़ेगी, आपको एसी की ज़रूरत होगी, एसी की ज़रूरत होने के बाद जितना ज़्यादा आप एसी यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा और ज़्यादा क्या होगी, ग्लोबल वार्मिंग होगी, और ज़्यादा क्या होगी, गर्मी बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो देखिए वो ये कह रहे हैं कि 2030 के बाद से 160 मिलियन से लेके 200 मिलियन लोग हीट वेव से जूझेंगे। क्या? हीट वेव से जूझेंगे, जिसके अंदर में क्या होगा दोस्तों, आपको 34 मिलियन जो लोग हैं उनको जॉब का क्राइसिस होगा, प्रोडक्टिविटी कम होगी, हेल्थ इश्यूज होंगे, ये सारी की सारी चीज़ें हैं। 2037 तक अगर देखा जाए तो कूलिंग की जो डिमांड है वो लगातार बढ़ती रहेगी, 8 टाइम्स बढ़ जाएगी। तो इसलिए भारत को अब सतर्क होने की क्या है ज़रूरत है, आवश्यकता है। क्या है ज़रूरत है, आवश्यकता है। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, तो प्लीज़ याद रखिएगा, मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। हीट वेव्स हमारे भारत के अंदर में एक्सट्रीम हीट वेव्स होंगे जो सिटीजन को इम्पैक्ट करेंगे। कैसे? एक तो सबसे पहली बात तो एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी कम होगी। इसी बार देख लिया होगा, हीट वेव थोड़ी सी क्या आई आपके यहाँ पर, गेहूं की फसल खराब होगी। जो जो वर्क करते हैं, एक और चीज़ देखिए हमारे यहाँ पर आपने कभी देखा है रिक्शा, ठेली, रेड़ी, ये सब चीज़ें, तो मैक्सिमम जो पॉपुलेशन है जो वर्क करती है हमारे यहाँ पर वो मैनुअल क्या करते हैं, मैनुअल लेबर है। तो यानी कि वो क्या होगा, हमारे जीडीपी के ऊपर में भी असर करेगा डायरेक्ट। ठीक है, दूसरा वर्कर की जो, चाहे आप एसी में बैठे हो, चाहे जहां भी बैठे हो, घर में बैठे हो, जब गर्मी होती है चिपचिपा चिपचिपा सारी चीज़ें रहती हैं, तो वहां पर आपकी एफिशिएंसी भी क्या होती है, कम होती है, प्रोडक्टिविटी भी क्या होती है, कम होती है, जॉब लॉस होगा, हेल्थ के इश्यूज होंगे, हीट के कारण में आपके हार्ट हार्ट अटैक जैसी ये सारी बीमारियां लगातार और क्या होंगी, बढ़ेंगी। ठीक है, तो ये सारी की सारी परेशानियां हीट वेव्स के कारण में लगातार होती जाएंगी। और फूड सिक्योरिटी वाला तो इशू हमने डिस्कस कर ही लिया। तो ये कहा जा रहा है कि हीट वेव्स को कैसे सॉल्व किया जाए। हीट वेव्स को सॉल्व करने के लिए मल्टीफोल्ड तरीके हो सकते हैं। सबसे पहला एक तरीका हो सकता है कि जैसे आप प्रधानमंत्री आवास योजना की बात करते हो, तो क्या उसको इस तरीके से बनाया जा सकता है जो वो हीट को, मतलब आप देखिए ना, पुराने ज़माने में भी जब घर बना करते होंगे तो इस तरीके से बनाए जाते थे कि वो क्या करें, आ, क्या नाम है, बिना किसी कूलिंग इक्विपमेंट के अपने आप को ठंडा रख सकें, नेचुरली ठंडा रख सकें। तो क्या हम वैसे घर बना सकते हैं? क्या हम, ये तो एक एग्जाम्पल दिया, और नेचुरली जैसे रूरल एंड अर्बन एरिया के अंदर में जो घर बन रहे हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहे हैं, क्या उनको भी हम ऐसे ही बना सकते हैं? तीसरी चीज, एक और बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि कंक्रीट का जाल बढ़ता जा रहा है। अब कंक्रीट का जाल जितना बढ़ता जाएगा, ठीक है, जितना ज्यादा बढ़ता जाएगा उतना ज्यादा क्या होगा, आपके यहाँ पर ज्यादा गर्मी बढ़ती जाएगी। जैसे आप सभी ने अगर देखा होगा, चेपॉक एक स्टेडियम है, कहाँ पे आपका, चेन्नई के अंदर में, वहां पर बिल्कुल मतलब घबराते थे विदेशी लोग खेलने के लिए। क्यों? क्योंकि वो जो स्टेडियम था वो चारों तरफ से कंक्रीट का स्टेडियम बना हुआ था। अब कंक्रीट का स्टेडियम बना होने के कारण में वहां पर हीट ट्रैप हो जाती थी और और ज्यादा हीट होने लग जाती थी। तो कंक्रीट के घर, कंक्रीट वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो वैसा बना सकते हैं क्या, कनाल, ये इन सब चीज़ों को और ज़्यादा रेजोनेट कर सकते हैं क्या? ठीक है, जिसको हम बार बार, एक और चीज़, एनर्जी एफिशिएंट बिल्डिंग्स बना सकते हैं क्या हम घरों के अंदर में? क्या छतों को हम ऐसी कोटिंग करें, दीवारों पर ऐसी कोटिंग करें जो ज़्यादा हीट ना एब्जॉर्ब करें, हीट रिपेलेंट रहें, ये सारी चीज़ें भी हम इंश्योर कर सकते हैं क्या? प्लस में नेशनल लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हम कूलिंग प्लान कर सकते हैं क्या? कई जगह पे तो ऐसा कहा गया कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर कूलिंग के प्लांट लगाने चाहिए। क्या लगाने चाहिए? कूलिंग के प्लांट लगाने चाहिए जो हर घर में ठंडा पानी पहुंचाएं, जिससे क्या होगा, जो कूलिंग की डिमांड है जो वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ये देखिए वो कह रहे हैं सेंट्रलाइज्ड अगर हम कूलिंग शुरू कर दें हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर में, तो जो हर एक इंडिविजुअल घर में एनर्जी की डिमांड हो रही है वो क्या हो जाएगी, ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। ठीक है, एक और बहुत बड़ी चीज़ कही जा रही है कि आप पर्टिकुलर एरियाज को आइडेंटिफाई कर सकते हो जहां पर आप क्या कर सकते हो, कूलिंग इनिशिएटिव्स ले सकते हो। जैसे मैं आपको एक छोटा एग्जांपल दूं, मैं आपको एग्जांपल दूं, जैसे हीट वेव्स लगातार बढ़ती रहेंगी तो वहां पर प्रोडक्टिविटी को करने के लिए क्या डिस्ट्रिक्ट ये मैनेज कर सकता है कि वहां पर शेड लगाए जाए। जैसे फॉर एग्जांपल आप हाईवेज, अब हाईवे गर्म होते हैं बहुत ज़्यादा, हीट वेव्स होंगी तो गर्म होंगे, तो मैं आपको रिएक्ट दोनों बता रहा हूँ, एक प्रीएम्प्टिव भी ले सकते हैं और अगर मान लीजिए गर्म हो रहे हैं तो क्या हम ऐसे शेड लगा सकते हैं, उसके ऊपर में शेड के ऊपर में सोलर पैनल, पेड़ पौधे ये लगा सकते हैं, जिसके कारण में और चीज़ें इंश्योर हों। ठीक है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें मतलब यानी कि हमारा लाइफस्टाइल, हम जहाँ रह रहे हैं यानी कि हमारा हैबिटेट, हमारा चॉइस, ये सारी चीज़ें क्या होंगी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। मैं आपको पर्सनल एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं किसी का भी एग्जांपल नहीं दूंगा। आज से तीन साल पहले तक मैं फ्रिज का पानी बहुत पीता था और फ्रिज का पानी पीने का रीज़न ऐसा रहता था कि फ्रिज खोला और डायरेक्ट पानी पी लिया, मतलब आप यकीन नहीं मानेंगे, ट्रस्ट मी, बर्फ वाला पानी। लेकिन कोई भी आके चेक कर सकता है, हमारे घर के अंदर में पिछले तीन साल से एक्सट्रीम से एक्सट्रीम गर्मी हो जाए, कुछ भी हो जाए, पानी सिर्फ मटके का ही पिया जाता है। और मटका कई बार ऐसा हुआ है, कई लोगों को जब हमें पानी दिया तो उन्होंने कहा कि क्या आपके यहाँ पर फ्रिज रखा है? तो ये ऑल्टरनेटिव्स हो सकते हैं, हम अपना सकते हैं, जो क्या करेगा। देखिए कई लोग कहते हैं कि इतना क्या हो रहा है, देखा जाएगा 2040 तक, 2047 तक। एक्चुअल में चीज़ें हो रही हैं दोस्त। हीट वेव्स का आपने इस समय जो नाच था, इस समय इस साल आप देख चुके हो, हीट वेव्स डायरेक्ट आपके, आप देखिए ना, जो वीट है, जो गेहूं है, उसके प्राइस को कितना बढ़ा दिया है कि हमें उसके एक्सपोर्ट को रोकना पड़ा है हीट वेव्स के कारण में। आप खुद सोचिए फसल को कितना नुकसान हो गया, और अगर ये, ठीक है, अगर ये चीज़ें और बढ़ती रहेंगी तो कितना नुकसान होगा। तो इसलिए हीट वेव ना सिर्फ लाइफ को करेगा, ना सिर्फ आपकी हेल्थ के ऊपर में इंपैक्ट करेगा, आपकी प्रोडक्टिविटी के ऊपर भी हेल्प करेगा। तो इसलिए आने वाले समय में हमें क्या करना, और ज़्यादा फोकस देने की ज़रूरत है, जहां पर आप जो नेशनल लेवल पर, पैन इंडिया लेवल पर प्रोग्राम बना सकते हैं, ठीक है। आप ये देखिए ना कि वो ये कह रहे हैं कि हर पंद्रह सेकंड पर एक एयर कंडीशनर की डिमांड बढ़ती जाएगी, हर पंद्रह सेकंड पर, ठीक है, क्लियर, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। तो आज के सेशन में इतने ही जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल थे मैंने आपके साथ डिस्कस करें। ये जीएस पेपर थ्री का बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ इस चीज़ को नोट करिएगा। और ये आ भी सकता है, तो ये डायमेंशन जो आज मैंने आपके साथ डिस्कस करी है, हेल्थ, प्रोडक्टिविटी, फूड सिक्योरिटी, ये सारे के सारे याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है, ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाएगा जीएस पेपर थ्री के अंदर में, तो आप सारी चीज़ें यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो आज दोस्तों क्वेश्चंस मैं ऐड नहीं कर पाया, कल मेरा थोड़ा सा, ठीक है, ठीक है, आ, कल मैं थोड़ा सा बिजी रहा तो थोड़ा सा वहाँ पर रहा। हाँ, आप आंसर लिखने के अंदर में एनिमल्स का भी लिख सकते हैं। अब हर किसी को नुकसान हो रहा है, ये चीज़ याद रखिएगा, हर किसी को नुकसान हो रहा है कि क्या नाम है, जो हीट है वो क्या करेगी, सभी को परेशान करेगी, इसलिए अभी से ही तैयार होने की क्या है ज़रूरत है, ठीक है, ठीक है, क्लियर। तो कल मैं क्वेश्चंस ऐड नहीं कर पाया दोस्तों, थोड़ा सा कल मेरा बिजी शेड्यूल था और रात में भी काफ़ी देर से सोए थे सभी के सभी। सुबह तो ऐसा लग रहा था कि आप आज रहने देते हैं, लेकिन वो जब इस मतलब पता है क्या, थोड़ा सा सेशन एक दो मिनट इसलिए ऊपर नीचे हो जाता है क्योंकि क्या होता है, पहले खुद को पैक करके आओ और फिर पैक करने के बाद में फिर यहाँ पर आके स्टूडियो में आके फिर अपने आप का सारे ग्लव्स उतारो, ये सब उतारो, कपड़े अनपैक करो, अनबॉक्सिंग करो, है ना। लेकिन आज क्या हुआ कि हमने कहा कि अनबॉक्सिंग में यार टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है, तो ग्लव्स व्लव्स क्या पहने, ना जुराब पहनी ना शूज़ पहने, चप्पल में ही सीधा चलो चलते, तो वो ठंड और पहुंचा देती है, ठीक है, क्लियर। स्टेट स्पॉन्सर्ड इलेक्शन का मतलब क्या कि जो पैसा होगा वो खर्च करेगा, सरकार खर्च करेगी इलेक्शन के अंदर में, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। तो प्लीज़, और एक चीज़ और, अगर आप 2023 के Prelims के लिए तैयारी कर रहे हैं दोस्त, तो ये सक्सेस इन Prelims ये कोर्स आपके लिए है और इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें एक तरीके से क्रैश कोर्स कराया जाएगा आपके पूरे के पूरे Prelims का, ठीक है, ठीक है। नहीं, आप बिल्कुल आप करिए शाश्वत, जिसमें आप कंफर्टेबल हो दोस्त, जिसमें आप कंफर्टेबल हो वो कर सकते हैं। बट अगर आपने एक चीज़ को फॉलो करना शुरू कर दिया है तो उसी को करिए। मेरा पर्सनल ओपिनियन है, एक चीज़ को अगर फॉलो करना शुरू कर दिया है शाश्वत, अगर डिफिकल्ट है तो मान के चलिए आप इसको स्विच कर लेंगे। ये सबकॉन्शियसली आपके कैरेक्टर को बिल्ड करेगा दोस्त, ये सबकॉन्शियसली आपकी जो पर्सनैलिटी है वो उसको हिंडर करेगा, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी परेशानी होगी, ये ये आपको बहुत ज़्यादा इंपैक्ट करेगा। मैं हमेशा कहता हूँ अगर आपको कोई चीज़ डिफिकल्ट लग रही है तो उसको बिल्कुल लड़ के मार पीट के फिर करो, क्योंकि ये परेशानी यही है, दिमाग आपको आगे नहीं जाने देगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, दिमाग आपको आगे नहीं जाने देगा। तो ठीक है, ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, success in prelims P R T live code ही यूज़ करना है दोस्तों। शाम को सात बजे इसकी क्लासेस हुआ करेंगी और आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं, ट्विटर पर जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, यहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी। और मैं एक चीज़ आपके साथ मैं यही चीज़ बार बार मैं डिस्कस कर रहा हूँ कि लगे रहिए, चीज़ें समय लेंगी, लेकिन अगर आपको अपने प्रोसेस के ऊपर में भरोसा है तो रिज़ल्ट भी बहुत जल्द मिलेगा। प्रोसेस के ऊपर में भरोसा रखो। कई बार क्या होता है कि हमें रिज़ल्ट इंस्टेंटली नहीं दिखता है, लेकिन वो प्रोसेस रिज़ल्ट देने वाला ही होता है। तो अगर आपने किसी एक न्यूज़पेपर को पढ़ना शुरू कर दिया है, देखना शुरू कर दिया है, तो उस प्रोसेस पर ट्रस्ट रखो। और मैं आपको बता सकता हूँ, दिखा सकता हूँ, कई सारे बच्चों के ऐसे कमेंट आते हैं कि अब वो जब मंथली मैगजीन को उठाते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि ये मंथली मैगजीन में तो कुछ नया है ही नहीं। हिंदू न्यूज़पेपर एनालिसिस को देखने के बाद में न्यूज़ दोनों जगह सेम मिलेगी, चाहे इंडियन एक्सप्रेस हो चाहे हिंदू हो, लेकिन मैं हमेशा प्रेफरेंस उसी को करूंगा, मैं अगर होता आपकी जगह, जो मेरे को डिफिकल्ट लग रहा है, क्योंकि वो मेरे को तैयार करेगा बड़े चैलेंज के लिए, बड़े डिफिकल्ट के लिए। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। मैं आपको वही बता रहा हूँ ना, मैं चैलेंज को एक्सेप्ट करने में विश्वास रखता हूँ। हो सकता है सिचुएशन एडवर्स हो, आपको ध्यान होगा, आप में से काफ़ी सारे लोग आज थोड़ा सा बात कर रहे हैं तो बात कर भी लेते हैं। आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता होगा कि एक बार मैं सेशन लेने आ रहा था, मेरे को यहाँ पर आंख पे ततैये ने काट लिया था। उसमें बाहरी जलन थी, पूरी आंख सूजी थी, लेकिन क्लास बंद नहीं हुई थी, लाइव क्लास चल रही थी। क्यों? क्योंकि आप अगर थोड़ा सा रुक जाओगे तो वो आपके कैरेक्टर को बिल्ड नहीं करता। कैरेक्टर बिल्ड हमेशा, मैं ये नहीं कह रहा जाके दीवार पे सर मार दो, नहीं, जहां पर आपको अपॉर्चुनिटी मिले एक पीछे हटने के अंदर में, और जहां पर यह अपॉर्चुनिटी मिले कि नहीं यहां पर मैं मेहनत करके आगे बढ़ सकता हूं, तो हमेशा उसी रास्ते को चुनिए, भले ही वहां पर आपको थोड़े से डिफिकल्टीज मिले। तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और लाइफ में बहुत आगे जाइए। Bye bye.